अभी तक हम नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ द ह्यूमन ब्लड के कंपोजिशन के बारे में कुछ जानने, कुछ समझने की कोशिश करेंगे। ब्लड हमारे बॉडी का एक लाइफ लाइन है। यदि किसी भी कारण से बॉडी से ब्लड के सर्कुलेशन को स्टॉप कर दिया जाए तो within a minute human body की डेथ हो जाएगी। ब्लड एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारे बॉडी का और आज हम लोग इसी ब्लड के बारे में कुछ जानने, कुछ समझने की कोशिश करेंगे। इस टॉपिक को, ब्लड के कंपोजिशन को समझने से पहले कुछ डेफिनेशंस हैं, उन डेफिनेशंस को जानते हैं कि वो डेफिनेशंस क्या है जो ब्लड से रिलेटेड है। और जो सबसे पहला डेफिनेशन है दैट इज हेमाटोलॉजी। हेमाटोलॉजी दो वर्ड के मिलने से बना है, एक को कहेंगे हीम और दूसरे को कहेंगे लॉगोस। हीम का मतलब होता है ब्लड और लॉगोस का मतलब होता है स्टडी। मीन्स वैसा टॉपिक, वैसा चैप्टर या वैसा सब्जेक्ट जहां हम लोग ब्लड के बारे में स्टडी कर देंगे उसे हम कहेंगे इट इज़ हेमाटोलॉजी। यदि हमें हेमाटोलॉजी को डिफाइन करना हो, हम कहेंगे it is study of blood, blood components and blood formation. कि ब्लड के बारे में, ब्लड के कंपोनेंट्स के बारे में, ब्लड के फॉर्मेशन के बारे में जब हम स्टडी करते हैं तब हम उस चैप्टर या उस टॉपिक का नाम देंगे इट इज़ हेमाटोलॉजी। इस हेमाटोलॉजी में हमें ब्लड के बारे में स्टडी करना है, तो अब हम लोग जानेंगे कि ब्लड को यदि डिफाइन करना हो तो हम ब्लड को कैसे डिफाइन करेंगे। हम सभी को मालूम है कि ब्लड एक लिक्विड है, एक मोबाइल लिक्विड है। हम कहेंगे कि blood is a mobile fluid connective tissue. Blood क्या है हमारा कि बॉडी के अंदर एक मोबाइल फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है और इसके लिए एक और वर्ड यूज करते हैं कि it is extra cellular fluid. Extra cellular fluid का क्या मतलब हुआ कि जो सेल है उस सेल के बाहर जो फ्लूइड्स पाई जाएंगी उन फ्लूइड्स को कहेंगे it is the extra cellular fluid. तो अब इस डेफिनेशन को मैं फिर से रिपीट करता हूं कि blood is a extra cellular mobile fluid connective tissue. अब यहां पर वर्ड क्या आ गया कि हम लोग क्या-क्या वर्ड यूज कर रहे हैं। पहला वर्ड तो हमने यूज किया कि यह एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। दूसरा वर्ड हम लोगों ने यूज किया कि ये मोबाइल फ्लूइड है और तीसरा वर्ड हम लोग यूज कर रहे हैं कि इट इज कनेक्टिव टिश्यू है। Means blood is a fluid connective tissue and blood is a extra cellular fluid. अब यहाँ पे थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग है। हम कह रहे हैं कि ब्लड एक टिश्यू है और दूसरी तरफ से हम कह रहे हैं कि ब्लड एक मोबाइल फ्लूइड है।
जब हम लोगों ने टिश्यू का डेफिनेशन स्टडी किया था उस समय यह बताया गया कि tissue is a group of cells having same origin, similar functions and similar structure, कि वैसे ग्रुप ऑफ सेल्स जिसका ओरिजिन एक जगह से हो रहा है और उनका स्ट्रक्चर एक जैसा है और उनका फंक्शन एक जैसा है, तब हम उस ग्रुप ऑफ सेल्स का नाम क्या देंगे, इट इज टिश्यू। लेकिन यहाँ पे ब्लड क्या है कि ब्लड एक फ्लूइड है जिसका अपना कोई डेफिनेट शेप और साइज नहीं है और ये बहुत सारे अलग-अलग तरह के functions परफॉर्म करेंगे। तो जब इसका कोई शेप और साइज नहीं है, इनके functions भी बहुत ज़्यादा हैं और हर एक कंपोनेंट का अलग-अलग फंक्शन है, तब फिर हम इस ब्लड को टिश्यू क्यों कहेंगे और इसे हम लोग टिश्यू के कैटेगरी में क्यों रखेंगे। और यदि हम इसे टिश्यू का नाम दे रहे हैं तब हम इसे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड वर्ड इसके लिए हम क्यों यूज करेंगे कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, जब भी हम वर्ड यूज करते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, इसका मतलब होता है कि वो जो फ्लूइड है that is the non living part of the body, कि बॉडी का नॉन लिविंग पार्ट है। और जब हम टिश्यू की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि tissue is the living component of our body, कि हमारे बॉडी का लिविंग कंपोनेंट है। अब ब्लड को हम लोगों ने एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड भी कह दिया, मतलब कि वो ब्लड एक नॉन लिविंग पार्ट हो गया। और दूसरी तरफ हम ब्लड को टिश्यू भी कह रहे हैं, इसका मतलब कि ब्लड एक लिविंग पार्ट हो गया। अब यहाँ पे कंफ्यूजन आ गई, आइए हम लोग इसी कंफ्यूजन को दूर करते हैं। जब हम ब्लड का कंपोनेंट्स देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि ब्लड दो कंपोनेंट्स का बना होगा। एक का हम लोग नाम देते हैं इट इज प्लाज्मा और दूसरे का नाम देंगे it is the bloodcells. कि जो bloodcells होंगी ये bloodcells इस प्लाज्मा के अंदर फ्लोट करती रहेंगी। जैसे आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि हमारी जो रेड कलर है दैट इज द प्लाज्मा, और ये जो हमारी फ्लोट्स कर रही है these are the bloodcells. की हमारी क्या है, these are the bloodcells. Means plasma के अंदर bloodcells फ्लोट कर रही हैं। अब क्या हो गया कि प्लाज्मा है तो plasma is non living part और प्लाज्मा क्या हमारा है, it is liquid in nature. और ये प्लाज्मा सेल के बाहर है, मीन जो सेल कंपोनेंट्स हैं इन सेल कंपोनेंट्स के बाहर है, तो हम लोग क्या कहेंगे, this plasma is a extra cellular fluid and plasma is a major component of blood. इसलिए हम ब्लड को कहते हैं it is a extra cellular fluid, जो हमारे बॉडी में सर्कुलेट होती रहती हैं, हमारी बॉडी में मूव करती रहती हैं from one organ to another organ.
इसी ब्लड के अंदर सेल कंपोनेंट पाई जाती हैं और वो जो सेल कंपोनेंट है वो लिविंग है और उन सेल कंपोनेंट का सिमिलर स्ट्रक्चर है, सिमिलर फंक्शन है और सिमिलर ओरिजिन है। इसलिए हम क्या कहेंगे कि blood is a tissue. Clear होगी बात ये कि ब्लड के अंदर दोनों तरह की कंपोनेंट पाई जा रही हैं, प्लाज्मा भी पाया जा रहा है जो कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, नॉन लिविंग कंपोनेंट है, और इसके अंदर टिश्यू भी पाया जा रहा है जो कि इसका लिविंग कंपोनेंट है। अब प्रश्न ये आया कि ठीक है, हम लोगों ने जान लिया कि ब्लड एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, ये भी जान लिया कि ब्लड एक टिश्यू है, लेकिन यहाँ पर हम एक वर्ड और यूज कर रहे हैं कि blood is a connective tissue. कि ब्लड क्या है? कि ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है। अब ये कनेक्टिव टिश्यू कैसे है? कनेक्टिव टिश्यू में क्या स्टडी किया था हम लोगों ने कि जो वैसा टिश्यू जो दो कंपोनेंट को आपस में ज्वाइंट करवाता हो, दो टिश्यूज को आपस में ज्वाइंट करवाता हो, दो ऑर्गन्स को आपस में ज्वाइंट करवाता हो, उसे हम लोग कहते थे it is the connective tissue. वहां पे क्या होता था कि वहां पे एक सॉलिड मैट्रिक्स होती थी और उस सॉलिड मैट्रिक्स के अंदर सेलुलर कंपोनेंट पाया जाता था। जैसे हम बोन लेते हैं तो बोन में क्या है, bone is a connective tissue जिसके अंदर मैट्रिक्स है और उस मैट्रिक्स में सेलुलर कंपोनेंट पाई जाती हैं। यहाँ पे जब हम ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा है, plasma is considered as a matrix. इसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज मैट्रिक्स, और ये फ्लूइड मैट्रिक्स है। फ्लूइड मैट्रिक्स मीन्स कि यह एक लिक्विड मैट्रिक्स है और इस लिक्विड मैट्रिक्स के अंदर डिफरेंट bloodcells पाई जाती हैं, इसलिए हम ब्लड को कनेक्टिव टिश्यू भी कहते हैं। तो लास्ट में क्या डेफिनेशन हो गया कि blood is a extra cellular fluid that is mobile in nature and it is a connective tissue made up of plasma and blood corpuscles. ये हमारी कंप्लीट डेफिनेशन हो गई अबाउट द ब्लड। अब आइए अब कुछ पैरामीटर्स के बारे में जानते हैं कि ब्लड का क्या पैरामीटर्स है। सबसे पहला पैरामीटर ये कहा गया कि blood is a extra cellular fluid. हम लोग जान चुके हैं कि ब्लड एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। ह्यूमन बॉडी के अंदर एवरेज 5.5 लीटर ब्लड पाया जाता है। It varies from the 5 litre to 6 litre, लेकिन जो एवरेज वैल्यू है that is the 5.5 litre. Means यदि किसी बॉडी, किसी पर्सन का बॉडी वेट लगभग 70 किलोग्राम है तो उसके बॉडी के अंदर जो ब्लड पाया जाएगा वो ब्लड का वॉल्यूम होगा लगभग 5.5 लीटर। हमारे बॉडी के अंदर जो बॉडी वेट है उस बॉडी वेट का 6.8% जो वेट है वो वेट किसके चलते हैं, that is the by the human blood.
हमारे बॉडी के अंदर जितने भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हैं, उस एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का 30 टू 35% जो पार्ट है that is made up of blood, वो ब्लड का बना हुआ होता है। जब हम ब्लड की पीएच चेक करते हैं तो ऐसा पाते हैं कि ब्लड का जो पीएच है that is the slight alkaline about 7.4%। इसमें ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो एवरेज है that is the 7.4% और उसे हम कहेंगे it is slight alkaline in nature. Blood एक बफर लिक्विड है। बफर मीन्स कि किसी भी कंडीशन हो उसका पीएच चेंज नहीं होगा। यदि सपोज करो किसी भी कारण से ब्लड का पीएच स्लाइट एसिडिक हो गया, हमारे बॉडी के अंदर मैकेनिज्म होती है जिस मैकेनिज्म के द्वारा वो ब्लड एसिडिक से दोबारा 77.4 पीएच के आसपास पहुंच जाएगा। यदि किसी कारण से ब्लड का पीएच 7.4 से ऊपर चला गया तो हमारे बॉडी के अंदर ऐसा सिस्टम होगा जो सिस्टम उस ब्लड के पीएच को दोबारा डाउन करेगा और 7.5, 7.4 के आसपास लेकर आ जाएगा। और इस मैकेनिज्म को, इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं it is homeostasis. It is called homeostasis. Means body का वो कैपेबिलिटी जो ब्लड के पीएच को कंट्रोल रखता है, उस कैपेबिलिटी को, उस मैकेनिज्म को एक नाम देंगे that is the homeostasis. Homeostasis के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, उनमें से एक एग्जाम्पल ब्लड का भी आता है। अब यदि सपोज करें कि ब्लड है और ब्लड एसिडिक हो रहा है, तब हम उस प्रोसेस का नाम देते हैं acidosis. It is called acidosis. और यदि ब्लड का पीएच अल्कलाइन हो रहा है तो उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं it is the alkalosis. Generally दो प्रोसेस हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं ब्लड के अल्कलोसिस के लिए या ब्लड के एसिडोसिस के लिए, और उसका नाम है मेटाबॉलिक एसिडोसिस या रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, और दूसरा वर्ड है मेटाबॉलिक एल्कलोसिस या रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। तो these are the few facts about blood, कि ब्लड का ये कुछ हमारे पैरामीटर्स हैं जो फिक्स पैरामीटर्स हैं, कोई भी कंडीशन हो वही उतना ही यही पैरामीटर उसका फिक्स रहेगा। यदि इसमें कोई वेरिएशन हो रहा है तो उसका मतलब है कि हमारे बॉडी के अंदर कोई ना कोई डिजीज डेवलप हो रही है। अब आइए, अब हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं कि जो ह्यूमन ब्लड है उस ह्यूमन ब्लड का क्या कंपोजिशन है। तो हम लोग ये जान चुके हैं कि ह्यूमन ब्लड दो पार्ट का बना होगा, एक हम नाम कहेंगे it is the plasma और दूसरे के लिए हम वर्ड यूज करते हैं it is the bloodcells. Plasma and bloodcells. Bloodcells का एक और नाम होता है जिसे हम लोग कहते हैं ब्लड कार्पसल्स। तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि प्लाज्मा क्या है।
ये तो हम लोग जान चुके कि प्लाज्मा एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है जिसका पीएच 7.4 है। ये हमारे ब्लड का नॉन लिविंग पार्ट है और ये स्लाइट येलोइश इन कलर है। इतना हम लोग अभी तक पर स्टडी कर चुके हैं। हमारी जनरल नॉलेज से या हमारी अपनी नॉलेज से हमें ऐसा मालूम है कि ब्लड के अंदर वाटर पाया जाता है। मीन्स जो ब्लड का जो मेजर कंपोनेंट है दैट इज़ द वाटर, कि वाटर है और उसके अंदर बहुत सारे कंस्टिट्यूएंट डिसॉल्व हैं। वो कंस्टिट्यूएंट क्या है, उन कंस्टिट्यूएंट्स को जब हम स्टडी करेंगे तो हम लोग क्या देखते हैं कि ब्लड के अंदर कुछ सॉल्युबल कंस्टिट्यूएंट पाई जाती हैं और वो सॉल्युबल कंस्टिट्यूएंट हमारी इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो सकती हैं और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हो सकता है। इसके अलावा प्लाज्मा के बारे में ये भी कहा जाता है कि प्लाज्मा इज ए सॉल्यूशन, कि यह एक सॉल्यूशन है। और दूसरा ये भी कहा जाता है कि इसके अंदर कोलोइडल सब्सटेंस भी पाई जाती हैं, means it is also colloids. Means ये दोनों कैटेगरी में आ रही हैं कि प्लाज्मा सॉल्यूशन भी है और प्लाज्मा कोलोइड्स भी है। तो आइए हम लोग अब ये जानेंगे कि जो प्लाज्मा है जिसके बारे में ये बताया गया कि plasma is a extra cellular fluid having pH 7.4, slightly alkaline in nature, it is a non living yellowish fluid in our body that is viscous in nature and it consists of water along with some soluble organic and inorganic constituents. जब हम ब्लड की एनालिसिस करते हैं तो ऐसा देखते हैं कि ब्लड के अंदर जो 55% पोर्शन है that is made up of plasma और जो 45% पोर्शन होगा that is made up of bloodcells और ब्लड कार्पसल्स। मीन्स हम ब्लड को लेंगे और ब्लड के कंपोनेंट्स को सेपरेट करेंगे तो जो लिक्विड पार्ट उसका है, जो प्लाज्मा पार्ट है, उसका वॉल्यूम कितना होगा, दैट इज अबाउट 55%, और जो सेलुलर पार्ट है, जो bloodcells है, वो कितना होगा, दैट इज अबाउट द 45%। अब हम लोग अपने टॉपिक पे वापस आते हैं रिगार्डिंग कंपोजिशन। तो हम लोगों ने ये जान लिया कि प्लाज्मा जो है वो प्लाज्मा के अंदर वाटर होगा और ये वाटर का परसेंटेज होगा दैट इज 91 टू 92% और इसके अंदर डिजॉल्व कंस्टिट्यूएंट्स होंगे और वो जो डिजॉल्व कंस्टिट्यूएंट्स हैं वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड भी हो सकते हैं और वो ऑर्गेनिक कंपाउंड भी हो सकते हैं। आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं कि कौन-कौन से कंपाउंड्स इस प्लाज्मा के अंदर डिसॉल्व होते हैं और कौन से कंपाउंड है जो डिसॉल्व होकर उसे सॉल्यूशन के कैटेगरी में रखेंगे और कौन से ऐसे कंपाउंड है जो प्लाज्मा के साथ मिक्स होने से प्लाज्मा को कोलॉइड के कैटेगरी में रखेंगे। सबसे पहला कि प्लाज्मा, पहले हम ये डिसाइड करें कि प्लाज्मा के अंदर जो कंपोनेंट एंटर कर रहे हैं वो कंपोनेंट कहाँ से आएंगे। सिंपल कि वो कंपोनेंट हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से आएगा। मीन्स कि जो कुछ भी हम फूड लेंगे वो फूड एब्जॉर्ब होगा और एब्जॉर्ब होने के बाद वो फूड ब्लड के अंदर एंटर करेगा। तो हमें मालूम है कि जब हम वाटर लेते हैं, जैसे सपोज करें कि हम मिनरल वाटर ले रहे हैं, तो मिनरल वाटर में नाम से ही क्लियर है कि उसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स पाई जाएंगी, जैसे calcium, magnesium, phosphorus, potassium, sodium etcetera. इसके अलावा और साल्ट भी पाए जाएंगे, जैसे क्लोराइड, बाइकार्बोनेट, फॉस्फेट, सल्फेट। जैसे आप लिखा गया कि इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स हैं, क्लोराइड भी हो सकते हैं, बाइकार्बोनेट हो सकते हैं, फॉस्फेट भी हो सकते हैं, सल्फेट भी हो सकते हैं, या, अ, मिनरल्स हो सकते हैं, दैट इज कैल्शियम हो सकता है, मैग्नीशियम हो सकता है, आयरन हो सकता है, पोटासियम हो सकता है, सोडियम हो सकता है। और ये चीज़ें जब हमारे जीआईटी में एंटर करेंगे और जीआईटी से एब्जॉर्ब होंगी तो कहाँ जाएंगे? इनसाइड प्लाज्मा, और वो सॉल्युबल फॉर्म में रहेंगे। तो हम कहेंगे these are the inorganic salt that remain in the plasma. तो फर्स्ट कंपोनेंट क्या हो गया? That is the inorganic salt. उसके बाद सेकेंड कंपोनेंट है these are the organic materials. Organic materials, अब देखिए ऑर्गेनिक मटेरियल्स ब्लड में कैसे एंटर कर रहे हैं। हम भोजन करते हैं, उस भोजन के अंदर प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट पाई जाती हैं। हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देगा और फिर वो ग्लूकोज उस ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा, ब्लड के अंदर एंटर होंगे और वो ग्लूकोज हो गई, that is the component of the plasma. हम प्रोटीन ले रहे हैं, प्रोटीन हमारे स्टमक में, डाइजेस्टिव सिस्टम में डाइजेस्ट होंगी और डाइजेस्ट होने के बाद वो प्रोटीन एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाएंगी और ये एमिनो एसिड हमारे ब्लड के अंदर एंटर करेंगे। मीन्स ब्लड के अंदर एमिनो एसिड्स भी पाई जाएंगी। ये एमिनो एसिड्स अब डिफरेंट सेल्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, डिफरेंट सेल्स के अंदर वो एंटर करेंगे और फिर सेल्स इसे इन अमीनो एसिड को प्रोटीन में कन्वर्ट कर देंगे। अब ये प्रोटीन उन सेल्स से निकलेगा और वो हमारे ब्लड के अंदर एंटर कर जाएगा। जैसे एग्जाम्पल है एल्ब्यूमिन, कि एल्ब्यूमिन एक प्रोटीन है जो कि सेल के द्वारा बनाई जाएंगी और वो ब्लड में एंटर हो जाएंगे। दूसरा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं ग्लोब्यूलिन। ग्लोब्यूलिन भी एक प्रोटीनस कंपाउंड है जो सेल के अंदर बनेंगे और वो फिर वो ब्लड के प्लाज्मा में एंटर हो जाएंगे। ये जो एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूलिन बन रही हैं, these form plasma into the colloid group, और इन्हीं एल्ब्यूमिन के चलते जो प्लाज्मा होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, इट इज द कोलॉइड।
ठीक इसी तरह से हमारे बॉडी में फैट होंगी, फैट डाइजेस्ट होंगी और फैट डाइजेस्ट होने के बाद वो फैटी एसिड्स में कन्वर्ट हो जाएंगी और वो फैटी एसिड्स इस ब्लड का एक कंपोनेंट हो जाएगा। इसके अलावा जो और कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए कि रेस्पिरेशन से हम ले रहे हैं, हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन एंटर कर रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर को जा रहा है। अब ये जो ऑक्सीजन एंटर कर रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जा रहा है, तो ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड भी हमारे कहाँ पे पाई जाएंगी? तो इनसाइड आवर प्लाज्मा, ये प्लाज्मा के अंदर पाई जाएंगी। मतलब क्या हो गया कि रेस्पिरेशन में लंग्स से जो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होंगी वो प्लाज्मा में आएंगी और प्लाज्मा के थ्रू वो सेल के अंदर एंटर करेंगे और सेल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगा और वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी फिर ब्लड के अंदर एंटर होगा, ब्लड से वो लंग्स तक जाएगा और लंग्स से बाहर को एक्सक्रीट हो जाएगा। मीन्स कि ये जो डिजॉल्व गैसेस हैं कार्बन डाइऑक्साइड और हमारी ऑक्सीजन, ये डिजॉल्व गैसेस भी, डिजॉल्व रेस्पिरेटरी गैसेस भी हमारे blood Plasma में पाई जाती हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि ब्लड के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट हैं। तो इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स हैं, ये इनऑर्गेनिक सॉल्ट सॉल्ट्स क्या-क्या हो गए? क्लोराइड, बाइकार्बोनेट, फॉस्फेट, सल्फेट और, अ, मिनरल्स हो गए हमारे calcium, magnesium, iron, potassium, sodium etcetera. Plasma protein होंगी, वो एल्ब्यूमिन हो गई, ग्लोब्यूलिन हो गई, प्रोथ्रोम्बिन हो गए, फाइब्रिनोजेन हो गया। ऑर्गेनिक हो कंपाउंड जैसे लाइक ग्लूकोज हो गए, फैट हो गए, urea, uric acid, cholesterol, fatty acid, ये सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं और ये सारे सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहाँ पाए जाएंगे? In the blood. Carbon dioxide gas, respiratory gases हैं, वो भी blood Plasma के अंदर पाई जाती हैं। अब यहाँ पर एक वर्ड आया, दैट इज द यूरिया। हम लोग सभी के बारे में जान गए कि कौन सा कंपाउंड प्लाज्मा में कहाँ से एंटर कर रहा है। अब यहाँ पे वर्ड आ गया यूरिया या यूरिक एसिड, ये कहाँ से आई? तो हमारे बॉडी में जो प्रोटीन की डाइजेशन होती है, प्रोटीन की मेटाबॉलिज्म होती है और उस मेटाबॉलिज्म का एक बाई प्रोडक्ट निकलता है जिससे हम लोग नाम देते हैं यूरिया और यूरिक एसिड। तो ये यूरिया और यूरिक एसिड भी हमारे प्लाज्मा के अंदर पाई जाती हैं। इसके अलावा हमारी बॉडी की जो डिफरेंट सेल्स हैं वो डिफरेंट सेल्स कुछ केमिकल को सिंथेसाइज करती हैं, कुछ केमिकल को सिक्रीट करती हैं और वो केमिकल भी प्लाज्मा के अंदर एंटर करता है और वो केमिकल हमारा है like hormones, vitamins, enzymes, anticoagulant, immunoglobulins. Hormones क्या हो गए, हम लोग आगे पढ़ेंगे हार्मोन्स क्या होता है। अभी सिर्फ इतना जान लें कि प्लाज्मा के अंदर हार्मोन्स एंड एंजाइम्स पाई जाती हैं।
प्लाज्मा के अंदर एंटीकोएगुलेंट फैक्टर्स पाई जाती हैं जो ब्लड को क्लॉट होने से रोकता है। जैसे एग्जांपल दिया गया, इट इज़ द हिपेरिन, कि हिपेरिन एक नेचुरल एंटीकोएगुलेंट कंपाउंड है जो ब्लड को ब्लड वेसल्स के अंदर क्लॉट होने से रोकता है। उसी तरह से इम्यूनोग्लोबुलिन, ये इम्यूनोग्लोबुलिन है हमारे बॉडी के इम्यूनिटी को इम्प्रूव करता है, तो वो भी किसके अंदर पाई जाएंगी, तो इनसाइड द blood Plasma. तो ये हमारी कंपोनेंट्स हैं जो कंपोनेंट्स blood Plasma में पाई जाती हैं। एक फैक्ट और हम लोग जानते हैं जो हम लोग यहाँ पे स्टडी करना था, some, uh, characteristics of the blood, जहाँ हम लोगों ने ये स्टडी किया कि ब्लड का, uh, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है या ब्लड के अंदर वॉल्यूम कितनी है, ब्लड का वेट कितना है, ब्लड का पी का पीएच क्या है। इसी में एक चीज़ हमें और जानना है कि जो ब्लड है इस ब्लड का कलर रेड होगा, ब्लड का कलर रेड होता है। अब ये जो रेडनेस है उसमें वेरिएशन होगा। जो ब्लड आर्टरीज में पाई जाएंगी वो ब्लड हमारी ब्राइट रेड कलर की होती है, और वो ब्लड जो ब्लड वेन के अंदर पाई जाती हैं वो ब्लड डार्क रेड कलर की होंगी। अब यहाँ पे प्रश्न आया कि ऐसा क्यों? जब इसका हर कुछ फिक्स है तो कलर भी फिक्स होनी चाहिए। यदि हम ब्लड का कलर रेड है तो ब्लड का कलर रेड सभी जगह हो, लेकिन हम क्या देखते हैं कि आर्टरी के अंदर इसका कलर क्या है, ब्राइट रेड है, और वेन के अंदर इसका जो कलर है that is the dark red है। वो क्यों है? उसका कारण क्या है कि जो आर्टरी होंगी उस आर्टरी के अंदर ऑक्सीजन होगा, और जब ऑक्सीजन ब्लड में ज़्यादा होंगी, ऑक्सीजन का अमाउंट जितना ज़्यादा होगा ब्लड में, ब्लड की ब्राइटनेस उतनी ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी। तो क्या नतीजा निकला कि आर्टरी के अंदर जो ब्लड होगा that will be the bright red in colour. अब जब वेन की बात करते हैं तो वेन के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, और जब कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तब जो उसका कलर होगा वो कलर जो डेवलप होगा that will be the dark red in colour. अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन है। जब हम अपने वेन को देखते हैं, आप सभी अपने वेन को देखें, अपने, अ, स्किन पे वेन आपका प्रोमिनेंट नज़र आएगा, हैंड के स्किन पे आपका वेन प्रोमिनेंट नज़र आएगा, या बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स पे भी वेन हमें प्रोमिनेंट नज़र आती हैं। जब हम वेन को देखते हैं तो हमें ये देखते हैं कि जो वेन का कलर है दैट इज़ द ब्लू।
और हम क्या कह रहे हैं कि वेन का जो कलर है, वेन के अंदर जो ब्लड है उस ब्लड का कलर है that is the dark red. यदि ब्लड का कलर डार्क रेड है तो वेन में भी हमें डार्क रेड कलर दिखाई देनी चाहिए, लेकिन वेन हमें ब्लू कलर का दिखाई देता है। इसका क्या कारण है? क्या वेन के ब्लड का कलर ब्लू होगा? यदि हम कहेंगे ब्लू तो वो हमारा जो आंसर हो जाएगा that will be the wrong answer. हमारा जो करेक्ट आंसर है that is the bright red colour. कारण क्या होता है कि हम सभी को मालूम है कि हम जो, हमारी जो कलर की परसेप्शन है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि वहाँ से कौन सा कलर रिफ्लेक्ट हुआ, कि सन रेज पड़ा और सन रेज से कौन सा कलर रिफ्लेक्ट हुआ। तो यहाँ पे जो होता है वो जो रिफ्लेक्शन होता है उसके चलते हमें वेन की कलर ब्लू दिखाई देती है, लेकिन हकीकत में वेन के अंदर जो ब्लड है उस ब्लड का कलर क्या होगा, that will be the dark red. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना, ये समझा कि blood Plasma क्या होता है और blood Plasma का क्या कंपोजिशन है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करेंगे रिगार्डिंग द bloodcells कि bloodcells क्या होती हैं। अभी तक हम लोगों ने ये जाना कि blood Plasma क्या होता है और उसका क्या कंपोजिशन है। अब हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि bloodcells क्या होते हैं और इस bloodcells का क्या कंपोजिशन है और ये कितने टाइप के होंगे। bloodcells का एक और नाम होगा जिसे हम लोग कहते हैं इट इज ब्लड कार्पसल्स। जो हमारी ये bloodcells है, हम लोग अभी स्टडी कर चुके कि ब्लड के अंदर 55% जो पार्ट होंगी that is the blood plasma और जो 45% पार्ट होंगी that is the bloodcells. ये जो bloodcells होंगी ये bloodcells blood Plasma के अंदर फ्लोट करती रहती हैं। जब हम blood Plasma को और bloodcells को सेपरेट करते हैं तो जो पार्ट bloodcells के रूप में पाई जाती हैं उसके लिए एक नाम दिया गया है, that is it is called packed blood volume. जो ये स्ट्रक्चर है this is the packed blood volume और इसी पैक्ड ब्लड वॉल्यूम का एक और हम लोग नाम देते हैं it is also called haematocrit. अब हमारे बॉडी के अंदर जो bloodcells हैं वो bloodcells 3 टाइप्स के होंगी, एरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। जो एरिथ्रोसाइट्स है इसका हम लोग एक और नाम देते हैं कि it is the red bloodcells. जो ल्यूकोसाइट है इसका हम लोग एक और नाम देंगे it is the white bloodcells और जो थ्रोम्बोसाइट्स है उसका एक और नाम देंगे दैट इज द प्लेटलेट्स।
अब इसके नाम से ही क्लियर है कि जो एरिथ्रोसाइट्स होगा, दिस इज द एरिथ्रोसाइट्स, और इसका कलर होगा it will be red in colour, कि ये रेड कलर के होंगे। और जो ल्यूकोसाइट्स हैं, ये ल्यूकोसाइट्स हमारे these are the structure of the leucocytes. ये जो ल्यूकोसाइट्स होंगे इनका जो कलर होगा it will be white in colour, और इसलिए इसे हम लोग व्हाइट bloodcells कहते हैं और एरिथ्रोसाइट्स को रेड bloodcells कहते हैं। आइए अब हम लोग एक एक करके इनके बारे में जानेंगे कि एरिथ्रोसाइट्स क्या हैं, ल्यूकोसाइट्स क्या हैं और थ्रोम्बोसाइट्स क्या हैं। जब हम इस 45% को देखते हैं तो उसमें से 45% में से जो 44% पार्ट है, this 44% part is the RBC, means bloodcells का जो 44% पार्ट होगा that is the made up of RBC और द एरिथ्रोसाइट्स। और जो रेस्ट 1% बचा उस 1% के अंदर ल्यूकोसाइट्स और थ्रोम्बोसाइट्स पाई जाती हैं। अब चूंकि हम लोगों ने ये स्टडी किया थोड़ी देर पहले कि जो प्लाज्मा है उस प्लाज्मा का जो कलर है वो स्लाइट येलो या फेंट येलो कलर की है, और जो हम ब्लड देखते हैं तो उस ब्लड की जो कलर अपीयर होता है it is red in colour, कि वो ब्लड हमें रेड कलर की दिखाई देती है। और प्लाज्मा हम क्या स्टडी कर रहे हैं कि it is the faint yellow और it is slight yellow in colour. तो ब्लड का जो रेड कलर होता है it is only due to the erythrocytes और the RBC present in the blood. तो आइए हम लोग अब जानने की कोशिश करते हैं कि एरिथ्रोसाइट्स या आरबीसी होता क्या है। जो एरिथ्रोसाइट्स हैं इसका नाम रेड bloodcells है और ये दो वर्ड के मिलने से बना है। एक का नाम देते हैं एरिथ्रोज और दूसरे का नाम देंगे इट इज़ द साइट्स। हम लोग ये जान चुके हैं कि साइट्स वर्ड का मतलब ही होता है सेल्स और एरिथ्रोज का जो मतलब होता है इट इज रेड, मीन्स कि वैसा सेल जो रेड कलर का होगा उस सेल को हम लोग कहेंगे रेड सेल। और चूंकि ये रेड सेल ब्लड के अंदर पाई जाती हैं इसलिए हम इसका नाम देते हैं it is the red blood cell, या हम इसका नाम देंगे इट इज द एरिथ्रोसाइट। ये जो एरिथ्रोसाइट है या जो ये रेड bloodcells हैं, ये रेड bloodcells के बारे में कुछ फैक्ट्स है, उस फैक्ट्स को जानने की कोशिश करते हैं। इस, उसके बाद हम लोग इसके स्ट्रक्चर को समझेंगे। सबसे पहले ये कहा जाता है कि जो रेड bloodcells हैं वो हिल एरिया में, जो हिल एरिया है मीन्स जो पहाड़ी एरिया जैसे हिमाचल या नॉर्थ ईस्ट हो गई, तो इन एरियाज में जो पर्सन्स रहते हैं उनके बॉडी में आरबीसी का जो लेवल होगा वो ज़्यादा होगा, आरबीसी का नंबर ज़्यादा होगा, आरबीसी काउंट ज़्यादा होंगे compare to those persons living in the plain area और इन द फील्ड एरिया। मीन्स जो पहाड़ों पे जो लोग रहेंगे या जो रहते हैं, जो वहाँ के रहने वाले हैं, उनके बॉडी में आरबीसी ज़्यादा होती हैं और जो प्लेन में पहाड़ों के नीचे वाली एरिया में जो लोग रहते हैं उनकी में, उनके बॉडी में ब्लड सेल का नंबर कम होगा कंपेरेटिवली। अब ऐसा क्यों होता है इसके बारे में हम लोग अभी थोड़ी देर के बाद हमें पता चल जाएगा। दूसरा इसके बारे में ये कहा जाता है कि जो रेड bloodcells हैं वो रेड bloodcells फीमेल के अंदर इसका अमाउंट कम होगा कंपेयर टू मेल। मतलब क्या कि जो मेल बॉडी है उस मेल बॉडी के अंदर आरबीसी का नंबर या आरबीसी का अमाउंट ज़्यादा होता है कंपेयर टू द फीमेल। ऐसा क्यों होता है? उसका सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है कि लेडीज़ के अंदर, फीमेल के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल होती है और उस मेंस्ट्रुएशन साइकिल से ब्लीडिंग होती है, ब्लड बॉडी से बाहर को निकलता है। अब चूंकि वहाँ से उनके बॉडी से हर मंथ ब्लड का लॉस हो रहा होता है, इसके चलते उनके बॉडी के अंदर जो आरबीसी का नंबर होगा वो आरबीसी का नंबर कम होता है compare to the male body. अब हम लोग जानते हैं कि एरिथ्रोसाइट्स को कैसे डिफाइन करेंगे। तो ये हम लोगों ने जान लिया कि एरिथ्रोसाइट एक सेल है, एक सेल का टाइप है, लेकिन इसके अंदर, एरिथ्रोसाइट के अंदर न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। Means it is a non nucleated structure, कि ये जो होगा इसके अंदर न्यूक्लियस नहीं होगा, तो it is a non nucleated structure. ये स्ट्रक्चर सर्कुलर इन शेप होगा, means it is round in shape, ये सर्कुलर इन शेप होगा। और हम कह सकते हैं इट इज डिस्क शेप। जैसे आप डिस्क का थ्रो में देखते होंगे तो वहाँ जो डिस्क होता है उसी डिस्क के शेप का होगा हमारा, that is the red bloodcells. और फिर कहा जा रहा है कि जो रेड, रेड bloodcells होंगी it will be biconcave in nature, biconcave in nature. Biconcave का मतलब क्या हो गया? अब इस डायग्राम से हम देख सकते हैं कि बाई कॉनकेव का मतलब क्या हो गया कि जो इसका सेंट्रल पार्ट होगा उसकी थिकनेस कम होगी और जो पेरिफेरल पार्ट होगा उसकी थिकनेस ज़्यादा होगी। तो इस तरह के स्ट्रक्चर को हम लोग क्या नाम देते हैं? It is the biconcave layer. तो अब एरिथ्रोसाइट को डिफाइन करना हो तो एरिथ्रोसाइट को हम कैसे डिफाइन करेंगे कि erythrocytes are non nucleated circular biconcave disc shape cells. ये हो गया, this is the definition of the erythrocytes. अब जो एरिथ्रोसाइट्स है उसमें हम लोगों ने ये तो जान लिया कि न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, सेल है लेकिन सेल के अंदर, इस सेल के अंदर न्यूक्लियस नहीं है, and it is the exception, कि एक एक्सेप्शन है कि इस, कि इस सेल के अंदर न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। दूसरा, जो न्यूक्लियस सेल्स होती हैं उन सेल के अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स भी पाए जाते हैं, जैसे कि mitochondria, Golgi body, ribosomes, lysosomes etcetera. तो जो हमारी आरबीसी है, इस आरबीसी के अंदर ये जो सारी सेल ऑर्गेनेल्स हैं, ये सेल ऑर्गेनेल्स आरबीसी में नहीं पाई जाएंगी। इसका मतलब क्या हो गया कि आरबीसी जो हॉलो स्ट्रक्चर है, आरबीसी जो एक सर्कुलर स्ट्रक्चर है, बाइकॉनकेव स्ट्रक्चर है, ये बाइकॉनकेव स्ट्रक्चर अंदर से हॉलो होगा, अंदर से एम्प्टी होंगी। और जो इसका जो एम्प्टी स्पेस होगा, उस एम्प्टी स्पेस का जो मैक्सिमम पार्ट होता है वो एक तरह के केमिकल्स के साथ, एक तरह कंपाउंड से उसके अंदर एक तरह कंपाउंड पाई जाती हैं और उस कंपाउंड को हम नाम देते हैं इट इज़ ए हीमोग्लोबिन। उसे हम लोग क्या नाम देंगे? It is a haemoglobin. Means कि आरबीसी के अंदर जो स्पेस है वो स्पेस मैक्सिमम ऑक्यूपाइड होता है किसके द्वारा? तो एक कंपाउंड के, केमिकल कंपाउंड के द्वारा, और उस केमिकल कंपाउंड का नाम होता है इट इज़ हीमोग्लोबिन। और ये जो केमिकल कंपाउंड है, ये chemical compound red in colour होगी। दूसरी बात कि जब हम सिंगल आरबीसी को देखेंगे तो सिंगल आरबीसी की जो अपीयरेंस होगी वो अपीयरेंस हमारी पेल येलो कलर की होती है। सिंगल आरबीसी का अपीयरेंस पेल येलो कलर का होगा। लेकिन जब हम ग्रुप आरबीसी को देखेंगे तो ग्रुप आरबीसी का जो कलर होगा वो कलर होगा हमारा it is a red in colour. और ये जो रेड कलर है वो रेड कलर किसके चलते हैं? तो it is mainly due to the haemoglobin. Haemoglobin के चलते हम ग्रुप ऑफ आरबीसी को जब देखते हैं तो हीमोग्लोबिन का कलर जो होगा वो हमें रेड कलर का दिखाई देता है। यहाँ पे एक और बात, थोड़ी सी अपने पॉइंट से हम रुकते हैं, थोड़ा एक जनरल नॉलेज, जनरल हम लोग डिस्कशन करने की कोशिश करते हैं। हम सभी को मालूम है कि हमारा जो ब्लड होगा उस ब्लड का जो कलर है वो कलर रेड होगा। लेकिन जब हम ब्लड के कलर को देखते हैं, ब्लड आर्टरी के अंदर हो, मीन्स ब्लड वेसल, जो बॉडी के अंदर ब्लड वेसल्स है वो दो तरह की होती हैं, एक को कहते हैं आर्टरी और दूसरे को कहते हैं वेन। तो जो आर्टरी के अंदर ब्लड होगा उस आर्टरी के अंदर का जो ब्लड होता है वो ब्लड हमारा ब्राइट रेड इन कलर होगा। इसको हम कहेंगे it is bright red in colour. और जो, अ, ब्लड वेन के अंदर होगा it will be in dark red in colour. Means कि जो रेड है उस रेड का शेड भी चेंज होगा, शेड भी वेरी करता है और वो डिपेंड करता है कि वो ब्लड किस जगह पे पाई जा रही हैं। यदि वो आर्टरी में है तो it is the bright red in colour, और यदि वो वेन में है तो it is dark red in colour. ऐसा क्यों? उसका सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है कि जो हीमोग्लोबिन है इस हीमोग्लोबिन के चलते ब्लड का कलर रेड है। अब ये जो हीमोग्लोबिन है उसके ब्लड का जो रेड कलर है उसके अंदर रेडनेस कितनी ज़्यादा है, कितनी कम है या किस एक्सटेंट में है, वो इस बात पर डिपेंड करता है कि उसके साथ ऑक्सीजन कितना ज़्यादा कंबाइन है।
ऑक्सीजन के अमाउंट जितना ज़्यादा इस हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड होगा वो हीमोग्लोबिन उतनी ज़्यादा ब्राइट होंगी। मतलब क्या हुआ कि जो आर्टरी होंगी उस आर्टरी के अंदर जो ब्लड होंगी उस ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन के साथ साथ ऑक्सीजन भी पाया जाएगा। और जब ये ऑक्सीजन पाया जाए, जितनी ज़्यादा ऑक्सीजन होगी उतनी ज़्यादा उस रेड कलर की ब्राइटनेस इंक्रीज करती चली जाएंगी। लेकिन जब ये ब्लड वेन के अंदर एंटर करता है तो उस वेन के ब्लड में ऑक्सीजन नहीं पाई जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन हमारे सेल्स के द्वारा यूटिलाइज कर ली जाती है और फिर जब ब्लड वेन में एंटर करता है तो वो ऑक्सीजन उसके अंदर नहीं पाई जाती है। और जब वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं पाई जाती है तब उसका जो वेन के अंदर जो ब्लड है उसका जो कलर होगा that will be the dark red in colour. मैं उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होंगे कि आर्टरी के अंदर ब्लड ब्राइट रेड होता है और क्यों होता है, और वेन के अंदर कलर डार्क रेड होता है और वो क्यों होता है। फिर यहाँ पे एक और कंफ्यूजन आ गया। वो कंफ्यूजन ये रहा कि सपोज करें कि हमारे जो ब्लड है, हमारी जो वेन है, हम सभी को अपने स्किन पे वेन नज़र आती हैं और जो वो वेन नज़र आती हैं it is blue in colour, उसका कलर ब्लू है। और अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले स्टडी किया कि वेन के अंदर जो ब्लड होंगी उस ब्लड का कलर जो होगा it will be dark red in colour. अब यहाँ कंफ्यूजन है कि जब ब्लड का कलर डार्क रेड है तो हमारी जो वेन हमें जो अपीयर हो रही है, हमें जो वेन नज़र आती है वो वेन ब्लू कलर की क्यों नज़र आती है। इसका मतलब हुआ कि ब्लड वेन के अंदर जो ब्लड है वो ब्लू कलर का है। अब यदि आप, आपसे कोई पूछे कि वेन के अंदर ब्लड कौन सा है और यदि आपने जवाब दे दिया कि ये ब्लू कलर है तो वो आपका रॉन्ग आंसर माना जाएगा। वहाँ का जो ब्लड है it is the dark red in colour. अब इस प्रश्न का क्या एक्सप्लेनेशन होगा कि वेन का कलर फिर यदि डार्क रेड है तो उसका कलर हमें ब्लू क्यों अपीयर होता है, हमें वो ब्लू क्यों दिखाई देता है। सिंपल एक्सप्लेनेशन, हम सभी को मालूम है कि हमारी जो कलर अपीयरेंस होती है, जो हमें कलर दिखाई देती हैं, वो इस बात पे दिखाई देती हैं कि वहाँ पे किस, किस कलर के लाइट का एब्जॉर्प्शन हो रहा है और किस कलर के लाइट का रिफ्लेक्शन हो रहा है। तो जब वेन के ऊपर लाइट सन रेज जब जाती है या कोई भी लाइट रेज जाती है तो वहाँ से हमें वो जो reflection that is the blue colour का है और इसलिए हमें वहाँ पे जो वेन होती हैं वो वेन ब्लू कलर की दिखाई देती हैं। It is our eye perception या आई के हमें अपीयरेंस है। लेकिन हकीकत में वेन के अंदर जो ब्लड होगा that blood will be the blue in colour.
अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट आ गया, दैट इज द हीमोग्लोबिन, कि आरबीसी के अंदर जो एम्प्टी स्पेस है उस एम्प्टी स्पेस में जो मैक्सिमम अमाउंट है वह मैक्सिमम स्पेस जो ऑक्यूपाइड है वो किसके द्वारा ऑक्यूपाइड है, तो बाय द हीमोग्लोबिन। तो आइए अब हम लोग इसी हीमोग्लोबिन के बारे में थोड़ी और जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं। जब हम हीमोग्लोबिन को केमिकली देखते हैं तो हम ऐसा पाते हैं कि हीमोग्लोबिन एक कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन क्या है कि it is proteinous in nature, और प्रोटीन में भी कौन सा प्रोटीन है, तो it is the conjugated protein. Conjugated protein का मतलब ये हुआ कि वैसा प्रोटीन कि जिसके अंदर प्रोटीन मॉलिक्यूल के साथ साथ कोई दूसरा कंपाउंड भी अटैच है, तब हम उस प्रोटीन मॉलिक्यूल का नाम देते हैं कि it is a conjugated protein. तो अब यहाँ पे जो प्रोटीन है उसके साथ एक्चुअल में आयरन अटैच होता है, और चूंकि इसके साथ आयरन अटैच है प्रोटीन के साथ, और आयरन अटैच होकर के, अ, प्रोटीन के साथ अटैच होने के बाद वो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन करता है, इसलिए इस हीमोग्लोबिन को हम लोग क्या कहते हैं, इट इज कॉन्जुगेटेड प्रोटीन। अब इसका हम लोग कंपोजिशन देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि इसके अंदर आयरन पाई जाती है और प्रोटीन पाई जाती है। मीन्स जो हीमोग्लोबिन है वो आयरन और प्रोटीन के कॉम्बिनेशन से बनता है। ये जो आयरन इस हीमोग्लोबिन में पाई जाती है उसको एक्चुअल में हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं, इट इज़ द हीम। और जो प्रोटीन हीमोग्लोबिन में पाई जाती है उस प्रोटीन को नाम देते हैं इट इज़ द ग्लोबिन। तो क्या हो गया कि haemoglobin consist of haem that is iron in nature and globin that is proteinous in nature. अब इस हीमोग्लोबिन में जो आयरन होता है एक्चुअल में वो आयरन फेरस फॉर्म में होगा। हम लोग जानते हैं कि आयरन दो फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं, एक को कहते हैं फेरिक फॉर्म और दूसरे को क्या कहेंगे, फेरस फॉर्म। तो हीम के अंदर जो आयरन होता है वो आयरन हमारा फेरस फॉर्म में पाया जाता है। अब ये जो हीमोग्लोबिन है, इस हीमोग्लोबिन का जो अमाउंट है वो अमाउंट भी वैरी करता है मेल और फीमेल में। मेल के अंदर हीमोग्लोबिन का अमाउंट ज़्यादा होगा और फीमेल के अंदर हीमोग्लोबिन का अमाउंट कम होगा। और ये अमाउंट क्या है कि जब हम मेल का देखते हैं तो मेल के बारे में ये कहा जाता है कि मेल के बॉडी में 15 ग्राम पर 100 एम एल ब्लड में ये हमारी हीमोग्लोबिन पाई जाती है। और उसी तरह से जब हम फीमेल देखेंगे तो फीमेल के बॉडी में 13.5 ग्राम पर 100 एम एल आयरन पाई जा, सॉरी, हीमोग्लोबिन पाई जाती है।
अब प्रश्न ये है कि हीमोग्लोबिन फीमेल में कम क्यों है और मेल में ज़्यादा क्यों है? उसका कारण हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, हम लोग जान चुके हैं कि फीमेल के बॉडी में मेंस्ट्रुएशन साइकिल के चलते हर महीने ब्लीडिंग होती है और जिससे वहाँ से आरबीसी का या ब्लड का लॉस होता है। और चूँकि वहाँ से हर महीने आरबीसी और ब्लड का लॉस होता है तो आरबीसी का जब अमाउंट कम होगा तो नेचुरल है कि फीमेल के बॉडी में हीमोग्लोबिन का अमाउंट भी कम हो जाएगा। अब ये जो हमारी आरबीसी है, ये आरबीसी हमारे बॉडी के द्वारा सिंथेसाइज होती है, बॉडी के बोन मैरो में इसकी सिंथेसिस होती है। और ये जो बोन मैरो में जो RBC means red blood cells का सिंथेसिस होगा, उसका जो लाइफ पीरियड होता है दैट इज़ द 120 डेज कि एक बार आरबीसी बोन मैरो में सिंथेसाइज हो गई, वहाँ से सिंथेसाइज होने के बाद वो आरबीसी ब्लड के अंदर एंटर कर गई। अब ब्लड के अंदर वो 120 डेज तक वो सर्वाइव करेंगे और 120 डेज के बाद उस आरबीसी का डेथ हो जाता है, वो आरबीसी वहाँ से ख़त्म हो जाती हैं और हम कहेंगे कि उस आरबीसी का ब्रेक डाउन हो जाता है। और जब ब्रेक डाउन होगा तो हमें मालूम है कि आरबीसी के सेल के अंदर सिर्फ एक ही कंपोनेंट पाई जा रही है और उस कंपोनेंट का नाम है इट इज़ द हीमोग्लोबिन. तो जैसे ही आरबीसी का डेथ होगा, उसके आरबीसी के अंदर से जो हीमोग्लोबिन है वो हीमोग्लोबिन रिलीज हो जाएगा और रिलीज होकर के वो प्लाज्मा के अंदर एंटर कर जाएगा। अब ये जो हीमोग्लोबिन है, एक्चुअल में जो आरबीसी का जो डिस्ट्रक्शन होता है, आरबीसी का जो ब्रेकडाउन होता है या आरबीसी की जो डिसइंटीग्रेशन हो रही है, वो डिसइंटीग्रेशन बॉडी के जो स्प्लीन, स्प्लीन है, इस स्प्लीन के अंदर या ये जो लीवर है उस लीवर के अंदर होता है। और उस लीवर के अंदर जब इसकी ब्रेकडाउन होगी तो वहाँ से जो आरबीसी का जो हीमोग्लोबिन है वो हीमोग्लोबिन वहाँ से बाहर को निकल जाएगा और वो हीमोग्लोबिन आरबीसी, सॉरी, वो हीमोग्लोबिन हमारी लीवर और स्प्लीन में एंटर करेंगे। अब जो हीमोग्लोबिन है जब लीवर के अंदर एंटर करती हैं तो ये हीमोग्लोबिन टू पार्ट में ब्रेक हो जाता है, दो पार्ट में ये टूट जाएगा, एक का पार्ट होगा दैट इज द हीम और दूसरे का पार्ट होगा दैट इज द ग्लोबिन. तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जो हीम है it is iron, it is ferrous iron या इट इज फेरस कंपाउंड, और जो ग्लोबिन है it is the proteinous compound. अब जो ये ग्लोबिन है, ये ग्लोबिन हमारे बॉडी के अंदर एंटर करती हैं और जो हमारी बॉडी है वो बॉडी इस ग्लोबिन को कन्वर्ट कर देती है इनटू द एमिनो एसिड. जैसे ग्लोबिन क्या हुआ, हीमोग्लोबिन ब्रेक हुआ, किसमें ब्रेक हुआ, हीम एंड ग्लोबिन में। ग्लोबिन का क्या होगा, globin is a proteinous in nature. हम सभी को मालूम है कि जब प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म होता है, प्रोटीन का डाइजेशन होता है, तो वो एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो प्रोटीन भी चु-, ग्लोबिन भी चूँकि एक प्रोटीन है तो ग्लोबिन का भी मेटाबॉलिज्म होगा, ग्लोबिन का भी डाइजेशन होगा और ये ग्लोबिन भी अल्टीमेटली किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, इनटू द एमिनो एसिड्स। और ये एमिनो एसिड्स डिफरेंट सेल्स के अंदर एंटर करेंगे और सेल उसका यूटिलाइज करेगा इस एमिनो एसिड को to synthesize the proteins. Means जो हीमोग्लोबिन का जो ग्लोबिन बाहर निकला वो ग्लोबिन वेस्ट नहीं हुआ, हमारे बॉडी ने उसको रिसाइकिल किया, रिसाइकिल करके एमिनो एसिड बनाया और फिर उस एमिनो एसिड का यूज हमारे बॉडी ने किया to synthesize, uh, other protein compound. अब आई बारी दूसरी, दैट इज द हीम। जब हम हीम के बारे में स्टडी करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो हीम है एक्चुअल में हीम दो चीज़ों के मिलने से बनता है। एक तो हीम एज सच हो गया जिसे आयरन कहेंगे और दूसरा हो गया दैट इज द बिलीरुबिन। दो चीज़ों से बना है, हीम एंड बिलीरुबिन। अब हमारी बॉडी के अंदर मतलब लीवर के अंदर दो चीज़ें एंटर हो गई, एक को हम लोग नाम दिया आयरन और दूसरा उन्होंने क्या दिया, इट इज़ द बिलीरुबिन। जो आयरन होगा वो आयरन हमारे लीवर के द्वारा यूटिलाइज कर ली जाएगी और यूटिलाइज करने के बाद एक नया कंपाउंड बनेगा दैट इज़ द फेरिटिन और होमोसिडरिन। फेरिटिन एंड होमोसिडरिन। लीवर इन दोनों को अपने पास स्टोर कर लेगा और बॉडी को जब भी आयरन की आवश्यकता होगी तो बॉडी इसी फेरिटिन से और इस होमोसिडरिन से आयरन को जनरेट करेगा और फिर वो आयरन हमारे बॉडी के द्वारा यूटिलाइज कर ली जाएगी। अब जो हमारी ये कुछ आयरन बच गई, कुछ आ, क्या हुआ हमारे एक आयरन का क्या हुआ, एक पार्ट तो हुआ जो कि फेरिटिन और होम, होमोसिडरिन के सिंथेसिस में यूज किया गया। कुछ जो आयरन होंगे वो बोन मैरो के अंदर एंटर करेंगे और बोन मैरो उस आयरन का यूटिलाइज कर लेगा, किसके लिए, तो to synthesize the fresh haemoglobin. Means iron दो जगह यूटिलाइज हो गई, बोन मैरो में जो आयरन एंटर करेंगे वो यूज कर ली जाएंगे टू सिंथेसाइज हीमोग्लोबिन, और जो लीवर के अंदर हो गई वो फेरिटिन या होमोसिडरिन के रूप में वहाँ पे स्टोर रहेंगी और जब कभी बॉडी को आयरन की आवश्यकता होगी तो बॉडी इन्हीं से अपने आयरन के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करती रहेंगी। अब आई बारी बिलीरुबिन का कि बिलीरुबिन क्या है। बिलीरुबिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे बॉडी का। सबसे पहला पार्ट हुआ कि बिलीरुबिन जो होगा उस बिलीरुबिन से एक और कम, एक और पिगमेंट बनेगा दैट इज द बिलीवर्डिन। क्या कहेगा, बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन भी एक पिगमेंट है, पिगमेंट मीन्स कि कलर है, और बिलीवर्डिन भी एक पिगमेंट है, मीन्स ये भी एक कलर है। जो बिलीरुबिन होता है इसका कलर येलो होगा और जो बिलीवर्डिन होगा उसका कलर ग्रीन होगा। अब आइए हम लोग जानते हैं कि हमारी बॉडी इस बिलीरुबिन का क्या करता है, इस बिलीरुबिन की हमारी बॉडी में क्या रोल है।
सबसे पहले कि लीवर के अंदर बाइल की सिंथेसिस होती है और यही बिलीरुबिन यूटिलाइज होती है to synthesize the bile. Means जो हीमोग्लोबिन, जो आरबीसी का हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन के टूटने से वहाँ पे जो बिलीरुबिन बन रहा है, that bilirubin is used by the liver to synthesize the bile, और वो बाइल गॉल ब्लैडर में स्टोर हो जाता है। दूसरा यूज इसका, हम सभी ने स्टडी किया कि जो प्लाज्मा है it is yellow in colour, और प्लाज्मा का जो येलो कलर है it is mainly due to the presence of bilirubin in the plasma. तीसरा हो गया कि जो हमारा स्टूल होता है, बॉडी का जो स्टूल होता है, मतलब जो फीकल मैटर है, जो वेस्ट प्रोडक्ट है, जो अनडाइजेस्टेड फूड है, जो बॉडी से बाहर को एक्सक्रीट होती है, उस स्टूल का कलर ब्राउन होता है और वो जो ब्राउन कलर है वो due to bilirubin present in the bile की लीवर में जो बाइल होता है उस बाइल के अंदर बिलीरुबिन प्रेजेंट होता है और ये बाइल जब हमारे जीआईटी के अंदर, जीआईटी मीन्स डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर एंटर करेंगे तो वो जो अनडाइजेस्टेड फूड होंगी उसको ब्राउन कलर इम्पार्ट करेंगे, ब्राउन कलर देंगी। इसका मतलब क्या हुआ कि जो स्टूल का फॉर्मेशन हो रहा है और जो ब्राउन कलर है वो ब्राउन कलर किसके चलते हैं, it is only due to bilirubin. फिर लास्ट इसका यूज हो गया यहाँ पे मेन यूज में, और भी बहुत सारे यूज है लेकिन ये फोर मेन यूज है कि जो हमारी यूरिन है उस यूरिन का जो कलर होता है वो पेल येलो कलर का होगा और वो जो पेल येलो कलर है इट इज और it is also due to the bilirubin. तो these are the four main role of the bilirubin in our body. अब जो ये बिलीरुबिन है, ये बिलीरुबिन हमारे बॉडी में यूटिलाइज कर लिया गया। मीन्स क्या हुआ कि जो आरबीसी का ब्रेक डाउन हुआ, वो ब्रेक डाउन होने के बाद वो वेस्ट नहीं हुआ, वो हमारे बॉडी ने उसको रीयूटिलाइज कर लिया। इससे क्या कंक्लूजन निकलता है कि सपोज करें कि हम किसी को ब्लड डोनेट कर रहे हैं, उस कंडीशन में हमारे बॉडी से ब्लड का लॉस हो रहा है, लेकिन हमें वो बहुत ज़्यादा या कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है और हमारी बॉडी उसको रीसिंथेसाइज कर लेती है। क्योंकि यदि हम अपने ब्लड का यूज नहीं करेंगे, ब्लड डोनेट नहीं करेंगे, उस कंडीशन में भी आफ्टर 120 डेज सारे आरबीसी डिस्ट्रॉय हो जाती हैं और नई आरबीसी बन के बॉडी के अंदर एंटर कर जाती हैं। और इसी के चलते गवर्नमेंट ने एक रूल भी बनाया है कि जो भी पर्सन ब्लड डोनेट करेंगे तो फर्स्ट डोनेशन के बाद जब वो सेकेंड डोनेशन करने जाएंगे तो उनके बीच का जो गैप मिनिमम 120 डेज का होना चाहिए। मीन्स कोई भी पर्सन 120 दिन के बाद ही दोबारा ब्लड को डोनेट कर सकता है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि आरबीसी क्या होता है, रेड bloodcells क्या होती हैं।
अब हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज द ल्यूकोसाइट्स। क्या स्टडी किया शुरू में कि bloodcells थ्री टाइप्स की होती हैं। एक का उन्होंने नाम दिया था रेड bloodcells, दूसरे का उन्होंने नाम दिया था व्हाइट bloodcells और तीसरे का उन्होंने नाम दिया था प्लेटलेट्स। ये मतलब क्या हो गया, एरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। तो ये हमारी bloodcells हैं और हम लोगों ने एरिथ्रोसाइट्स के बारे में डिटेल स्टडी कर लिया। अब हम लोग शुरू करते हैं दैट इज द ल्यूकोसाइट्स कि ल्यूकोसाइट्स क्या होता है। तो ये तो हम लोग जान चुके हैं कि ल्यूकोसाइट्स को भी हम लोग व्हाइट ब्लड कार्पसल्स या व्हाइट bloodcells भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर कोई भी कलर नहीं होता है, ये कलरलेस होगा और चूंकि ये कलरलेस होता है इसीलिए इसे हम लोग ल्यूकोसाइट्स को व्हाइट bloodcells का नाम भी देते हैं। अब यदि ल्यूकोसाइट्स हैं, इस ल्यूकोसाइट्स का जो मेन फंक्शन है ये हमारे बॉडी के अंदर डिफेंसिव का, डिफेंस का काम करता है। डिफेंस मतलब कि हमारे बॉडी के अंदर कोई इन्फेक्शियस डिजीज हो रहा है, उस डिजीज से फाइट करने की जो क्षमता हमारे बॉडी के अंदर डेवलप होती है वो किसके द्वारा होती है, that is the W B C, that is the white blood cells. अब जो व्हाइट bloodcells है जिसका हम लोग नाम दे रहे हैं कि इट इज़ द ल्यूकोसाइट, यदि किसी कारण से हमारे बॉडी में ल्यूकोसाइट का अमाउंट बढ़ गया तब हम उसके लिए एक टर्म यूज करते हैं, इट इज़ कॉल्ड द ल्यूकोसाइटोसिस। और किसी कारण से हमारे बॉडी में ल्यूकोसाइट का नंबर कम हो गया तो उसके लिए हम टर्म यूज करते हैं दैट इज़ द ल्यूकोपेनिया। हम लोग क्या टर्म यूज करेंगे, that is the leukopenia and this is the leukocytosis. तो ये दो टर्म है कि यदि हमारे बॉडी के अंदर डब्ल्यूबीसी मतलब ल्यूकोसाइट्स का नंबर ज़्यादा हो गया, ल्यूकोसाइटोसिस नंबर कम हो गया, क्या हम लोग क्या कहेंगे, इट इज द ल्यूकोपेनिया। अब ये जो ल्यूकोसाइट्स हैं यहाँ पर भी ये दो वर्ड से बना है, जैसे एरिथ्रोसाइट्स दो वर्ड से बना था, एरिथ्रो एंड साइट्स, ठीक इसी तरह से ल्यूकोसाइट्स भी दो वर्ड से बना है, एक नाम हो गया ल्यूको और दूसरे का हम लोग कहेंगे इट इज द साइट्स। जब हम ल्यूको वर्ड यूज करते हैं इसका मतलब होता है साइट्स, और जब हम सेल वर्ड यूज कर, सॉरी साइट्स वर्ड यूज करते हैं इसका मतलब क्या होता है सेल। मीन्स ल्यूकोसाइट्स का मतलब क्या हो गया, it is the white cell. जो व्हाइट सेल हो गया उसको हम कहेंगे इट इज द ल्यूकोसाइट। अब जो ये ल्यूकोसाइट है, ये आप जो डायग्राम देख रहे हैं, ये सारी की सारी डायग्राम किसकी हैं, these are the diagram of the leukocytes. अब जो ल्यूकोसाइट्स हैं, ल्यूकोसाइट्स की जो साइटोप्लाज्म है, उस साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस, सॉरी ल्यूकोसाइट्स का जो सेल है, इस सेल के अंदर साइटोप्लाज्म पाई जाएंगी और उस साइटोप्लाज्म के अंदर न्यूक्लियस पाई जाएंगी। जबकि हम लोगों ने आरबीसी में क्या स्टडी किया था कि जो रेड bloodcells होंगे उसमें साइटोप्लाज्म भी नहीं होंगी, उसमें मतलब कम होंगी और वहाँ पे न्यूक्लियस एब्सेंट होगी, न्यूक्लियस नहीं पाया जाएगा।
अब जो इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है उसके स्ट्रक्चर के आधार पे फर्दर हम लोग ल्यूकोसाइट्स को दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं। चलिए उसके डिवीजन करने से पहले थोड़ा सा हमारी इस स्लाइड के ऊपर लिखा हुआ है ल्यूकोसाइट्स की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, कि हम लोग उस कैरेक्टरिस्टिक्स को जानते हैं कि ल्यूकोसाइट्स का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। सबसे पहले ये कहा जा रहा है कि जो ल्यूकोसाइट्स है ये this leukocytes is larger in size than RBC, कि इसका जो साइज होगा वो साइज आरबीसी के साइज से ज़्यादा बड़ा होगा। दूसरा कहा जा रहा है कि it is amoeboidal in shape. RBC को क्या कहा गया था कि it is circular disc shape biconcave structure, और यहाँ क्या कहा जा रहा है कि it is amoeboidal in shape. जब हम अमीबॉइडल वर्ड यूज करते हैं इसका मतलब क्या हो गया कि वैसा शेप जिसका कोई फिक्स शेप और साइज नहीं है, तब हम उसके लिए जो वर्ड यूज करेंगे that is the amoeboidal shape. Means इसका जो शेप होगा वो शेप कंटिन्यूअसली चेंज होता रहता है। इसके अंदर अमीबॉइडल मूवमेंट पाई जाती है, मीन्स जो ये इसकी जो मूवमेंट है एक जगह से दूसरे जगह वो अमीबा की तरह होती है, इसलिए हम कहेंगे it is amoeboidal in movement. इसके अंदर एक कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, एक एबिलिटी होती है कि ये bloodcells means blood capillaries से बाहर को निकल सकती हैं। आरबीसी क्या था कि आरबीसी ब्लड कैपिलरीज के अंदर ही रहेगा और प्लाज्मा के साथ वो ब्लड में सर्कुल बॉडी में सर्कुलेट होता रहेगा। डब्ल्यूबीसी भी प्लाज्मा के अंदर होंगी और ब्लड वेसल्स के साथ वो सर्कुलेट होती रहेंगी, लेकिन उसके साथ साथ इसके अंदर एक एबिलिटी होती है कि वो ब्लड कैपिलरीज से बाहर को एक्सक्यू, बाहर निकल सकती हैं और निकल के वो किसी भी सेल के अंदर एंटर कर सकती हैं और सेल से फिर ये अमीबाइडल मूवमेंट के द्वारा बाहर निकल सकती हैं और फिर दोबारा से वो इन ब्लड वेसल्स या ब्लड वेन या ब्लड कैपिलरीज के अंदर एंटर कर सकती हैं। तो ये इसकी एक कुछ खासियत है जो डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है। डब्ल्यूबीसी के अंदर साइटोप्लाज्म होता है, हम लोग जान चुके हैं। डब्ल्यूबीसी के अंदर न्यूक्लियस होता है, ये भी हम लोग जान चुके हैं। और डब्ल्यूबीसी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी अपरेटस या बहुत सारे जो सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो सारे सेल ऑर्गेनेल्स डब्ल्यूबीसी में पाई जाती हैं, जबकि ये cell organelles red blood cells में नहीं पाया जाता है। अब जो डब्ल्यूबीसी है, इस डब्ल्यूबीसी को हम लोग फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं कि दो टाइप की होती हैं। लेकिन इसके टाइप को समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग आरबीसी के बारे में एक फैक्ट और जो मैं मिस कर गया उसे मैं रिपीट कर दे रहा हूँ। हमने क्या कहा कि आरबीसी की जो स्ट्रक्चर होता है that is the biconcave in nature, मतलब कि इसका जो सेंटर होगा, सेंटर का थिकनेस कम होगा और जो पेरीफेरी होंगी इस पेरीफेरी की थिकनेस से ज़्यादा होंगी। और इस तरह के स्ट्रक्चर हम क्या कहेंगे, it is biconcave in nature, means दोनों साइड में ये डिस्क है तो डिस्क के दोनों ही साइड में जो होंगी वो हमें ये एलिवेशन और डिप्रेशन दिखाई देगी और वो क्या करेगा कि सेंटर के थिकनेस को कम करेगा, पेरीफेरी के थिकनेस को बढ़ाएगा। इसका एडवांटेज ये होता है कि इससे आरबीसी का जो सरफेस एरिया है वो सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाती है और जब इसकी सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएंगी तो आरबीसी के अंदर ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी भी इंक्रीज हो जाएंगी। मीन जो इसका जो बाई कॉन्केव स्ट्रक्चर है वो बाई कॉन्केव स्ट्रक्चर इसको हेल्प करता है to increase the oxygen carrying capacity. हम सभी को मालूम है कि आरबीसी ऑक्सीजन को कैरी करता है कहाँ से, लंग्स से, और कहाँ लाकर उसको डिस्पोज ऑफ करेगा तो इनसाइड द सेल्स, वो सेल्स के अंदर डिस्पोज ऑफ करेगा। तो लंग्स से जो इसकी ऑक्सीजन वो कैरी करने की जो कैपेसिटी है वो कैपेसिटी इंक्रीज हो जाती है और किसके चलते होती है तो due to its biconcave structure. तो ये हो गया हमारी आरबीसी के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम लोग अपने पॉइंट पे वापस आते हैं कि जो ल्यूकोसाइट्स है, डब्ल्यूबीसी है, वो डब्ल्यूबीसी कितने टाइप की होती हैं। आरबीसी क्या कहा गया, वो सिंगल टाइप की होती है, दैट इज द एरिथ्रोसाइट्स। लेकिन डब्ल्यूबीसी फर्दर टू टाइप्स की होती हैं। एक को नाम देते हैं इट इज द ग्रेन्युलोसाइट और दूसरे को नाम देते हैं इट इज ए ग्रेन्युलोसाइट। चलिए बाद में आ जाएगा हमारे स्लाइड में। एक का नाम हो गया हम लोग ग्रेन्युलोसाइट और दूसरे को नाम देंगे दैट इज द ए ग्रेन्युलोसाइट। कि जब डब्ल्यूबीसी के साइटोप्लाज्म के अंदर स्मॉल ग्रैन्यूल्स पाई जाएंगी, दानेदार सा स्ट्रक्चर पाया जाएगा, तो उस तरह के डब्ल्यूबीसी का हम नाम देते हैं इट इज द ग्रेन्युलोसाइट। और यदि साइटोप्लाज्म के अंदर जो ग्रैन्यूल्स हैं वो ग्रैन्यूल्स एब्सेंट हैं, ग्रैनुलर स्ट्रक्चर नहीं पाया जा रहा है, साइटोप्लाज्म दानेदार नहीं है, तब हम उसका नाम देंगे इट इज द ए ग्रेन्युलोसाइट। ए मीन्स हो गया एब्सेंट और ग्रैन्यूल्स का मतलब हो गया ग्रैन्यूल्स और साइट मतलब कि साइट मतलब हो गया सेल, कि वैसा सेल जिसके अंदर ग्रैन्यूल एब्सेंट है तब हम उस सेल को क्या कहेंगे, इट इज द ए ग्रेन्युलोसाइट। तो जो डब्ल्यूबीसी है वो डब्ल्यूबीसी टू टाइप्स की हो गई, एक का नाम दिया गया ग्रेन्युलोसाइट और दूसरे का नाम दिया गया ए ग्रेन्युलोसाइट। अब इस ग्रेनुलोसाइट को हम लोग एक और नाम देते हैं, दैट इज द polymorph nuclear leukocyte. Means granulocyte word use कर लें या इस ल्यूकोसाइट का एक दूसरा नाम दे दिया गया दैट इज द पॉलीमॉर्फ ल्यूकोसाइट। इस पॉलीमॉर्फ न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स का क्या मतलब हुआ? देखिए तीन वर्ड के मिलने से बना, एक पॉली, दूसरा मॉर्फ और तीसरा हो गया न्यूक्लियर। पॉली का मतलब हो गया मल्टीपल, मेनी, हम सभी जानते हैं पॉली का मतलब क्या होता है, सेवरल, मेनी, बहुत सारे नंबर। और न्यूक्लियर का मतलब क्या हो गया, न्यूक्लियस।
और जब वर्ड यूज हम कर रहे हैं morph, morph M O R P H, इस मॉर्फ का मतलब हो गया मार्फोलॉजी, मीन्स स्ट्रक्चर, मीन्स कि वैसा न्यूक्लियस जिसकी जो स्ट्रक्चर है वो वेरिएबल है, तो इसलिए हम क्या कहते हैं, it is the polymorph. Means कि जो हमारी ए ग्रेनुलोसाइट्स है, इस ए ग्रेनुलोसाइट्स की जो न्यूक्लियस होंगी, इस न्यूक्लियस में वेरिएशन होंगी और इसी वेरिएशन के चलते हम लोग ग्रेनुलोसाइट का एक और नाम देते हैं, that is the a granule, that is the polymorph nuclear leukocyte. अब इसके अंदर जो ग्रैन्यूल्स हैं, जो हमारी सॉरी जो न्यूक्लियस है, उस वो न्यूक्लियस लोब्ड होती हैं। लोब्ड मतलब कि डिफरेंट सैक्स होंगे। जैसे ये देखिए यहाँ पे सिंगल हो गया, यहाँ पे डबल हो गया, यहाँ पे दो मत तीन या चार लोब्स न्यूक्लियस में डेवलप हो गई। तो क्या हो गया कि जो डब्ल्यू बी सी का जो न्यूक्लियस होगा वो इरेगुलर शेप का होगा, या कह सकते हैं सब डिवाइडेड होंगी, या कह सकते हैं लोब्यूलेटेड होंगी, कि बहुत सारे लोब्यूल्स बनाएंगी। अब ये जो ल्यूकोसाइट्स हैं, ये ल्यूकोसाइट्स को फर्दर हम लोग थ्री टाइप्स में डिवाइड करते हैं। एक को कहेंगे इओसिनोफिल, दूसरे कहेंगे बेसोफिल और तीसरे कहेंगे न्यूट्रोफिल। सबसे पहले क्या कहा गया कि डब्ल्यू बी सी टू टाइप्स की हो गई, एक का नाम दिया गया ग्रेनुलोसाइट, दूसरे का नाम दिया गया ए ग्रेनुलोसाइट। फिर क्या कहा जा रहा है कि जो ग्रेनुलोसाइट है वो फर्दर थ्री टाइप्स की होंगी, एक का नाम दिया गया इओसिनोफिल, दूसरा नाम दिया गया बेसोफिल और तीसरा का नाम दिया गया न्यूट्रोफिल। मीन्स ये हो गया हमारा eosinophil, this is the basophil and this is the neutrophil. अब देखिए इओसिनोफिल का मतलब क्या है। इओसिनोफिल क्या होता है, एक डाई, ये जो नाम है वो इस बात पर डिपेंड करती है कि उसके अंदर कौन सा कलर डेवलप हो रहा है। यदि कोई एसिडिक कलर को एक्सेप्ट कर रहा है, मीन्स ऐसा डाई जो एसिडिक इन नेचर है उसके कलर के उसके ग्रैन्यूल्स ने एक्सेप्ट कर लिया, तब हम उसे कहेंगे इट इज द इओसिनोफिल. उसको हम लोग क्या नाम देंगे, इट इज द इओसिनोफिल. या इस हम लोग चूंकि एसिड को एक्सेप्ट कर रहा है जिसका हम दूसरा नाम दे सकते हैं दैट इज द एसिडोफिल. जो हमारी बेसोफिल है, नाम से ही क्लियर है कि अल्कलाइन कलर को, बेसिक कलर को, बेसिक मतलब कि आधार नहीं, अल्कलाइन, कि ये अल्कलाइन कलर को एक्सेप्ट करेंगी और चूंकि ये अल्कलाइन कलर को एक्सेप्ट कर रही हैं इसलिए इसे क्या कहेंगे, इट इज द बेसोफिल. तो this is the acidophil and this is the basophil. अब हम लोग इस इओसिनोफिल के बारे में थोड़ा और जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे, जिसे हम लोग एसिडोफिल भी कहते हैं। अपने टॉपिक को समझने से पहले थोड़ा सा एक जनरल डिस्कशन करते हैं।
जब कोई डॉक्टर हमारे ब्लड का एनालिसिस करता है और हमें उसे यदि हमारे ब्लड के अंदर इओसिनोफिल का अमाउंट ज़्यादा नज़र आता है, इसका लेवल ज़्यादा नज़र आती है, तब वो डायग्नोज करता है कि हमें किसी न किसी तरह से हमें एलर्जी हो गई है। या हम कह सकते हैं कि यदि कोई एलर्जिक पर्सन है, उस एलर्जिक पर्सन का जब ब्लड की एनालिसिस की जाती है तो वहाँ पर यह पाया जाता है कि जो इओसिनोफिल का लेवल है, एसिडोफिल का जो लेवल है, वो लेवल नॉर्मल लेवल से वहाँ पे ज़्यादा हो गया है। तो अभी हम लोगों को ये पता चलेगा कि एलर्जिक कंडीशन में ये इओसिनोफिल का नंबर इंक्रीज क्यों हो जाता है। चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में। तो इसके स्ट्रक्चर के बारे में ये हो गया कि ये इसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो न्यूक्लियस बाई लोब्ड होगा, मीन्स कि दो लोब्स की, दो न्यूक्लियस, दो लोब्स के मिलने से इसका न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है। और ये दोनों लोब आपस में एक स्ट्रैंड या एक धागे के जैसे स्ट्रक्चर से आपस में ये दोनों लोब यूनाइट होंगे। तो दिस इज द न्यूक्लियस. दूसरा क्या पॉइंट हो गया कि इसके अंदर साइटोप्लाज्म है और उस साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स पाई जाती हैं और ये ग्रेन्यूल्स एक डाई है जिसका हम नाम देंगे इओसिन, उस इओसिन के कलर को एक्सेप्ट करता है और इसके एक्सेप्ट होने से इसका नाम दिया गया इट इज़ द इओसिनोफिल. तीसरा कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ये हमारे बॉडी के अंदर स्लाइट फैगोसाइटिक एक्शन प्रोड्यूस करता है। स्लाइट फैगोसाइटिक, फैगोसाइटिक का मतलब क्या हो गया कि फैगोसाइटोसिस। जब हम वर्ड यूज करते हैं फैगोसाइटोसिस, इसका मतलब होता है eating, eating cells. Eating cells मतलब कि वैसा सेल जो किसी दूसरे सेल को एनगल्फ कर ले, दूसरे सेल को खा जाए, तब हम उस तरह की जो प्रोसेस होगी उस प्रोसेस का हम नाम देते हैं इट इज़ द फैगोसाइटोसिस. तो इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है कि यदि हमारे बॉडी के अंदर बाहर से कोई बैक्टीरिया या कोई माइक्रोब एंटर कर रहा है तो उस माइक्रोब्स को ये, अ, सेल इओसिनोफिल या एसिडोफिल किल कर देंगी, उस माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय कर देती हैं। और इसको डिस्ट्रॉय करने की जो कैपेसिटी है वो कैपेसिटी को हम लोग क्या नाम देते हैं या उस प्रोसेस हम लोग क्या नाम देंगे, इट इज़ द फैगोसाइटोसिस. तो इसके अंदर फैगोसाइटिक एक्टिविटी पाई जाती है, लेकिन ये एक्टिविटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती है, स्लाइट होती है, इसलिए बहुत कंप्लीटली ये बैक्टीरिया को या किसी भी माइक्रोब को एनगल्फ नहीं कर पाएगा, उसे खा नहीं पाएगा। दूसरा कि हमारे बॉडी के अंदर कोई एंटीजन है या कोई टॉक्सिक सब्सटेंस एंटर कर गया, कोई पॉइजनस सब्सटेंस एंटर कर गया, कोई हार्मफुल केमिकल हमारे बॉडी में एंटर कर गया, तो उस केमिकल को न्यूट्रलाइज करने की कैपेसिटी इस इओसिनोफिल के अंदर पाई जाती है।
तीसरा कि ये जो इओसिनोफिल है, जब ये एसिनोफिल की एक और प्रॉपर्टी पाई जाएगी कि ये हमारे बॉडी में हिस्टामिन जो होती हैं उस हिस्टामिन को इनएक्टिवेट कर सकती हैं, उन उस हिस्टामिन को ये डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। और इसके द्वारा क्या हो गया कि ये हमारे बॉडी के अंदर एलर्जी और इन्फ्लामेशन को कंट्रोल करता है। अब देखिए, सबसे पहला क्या हो गया कि हमने क्या स्टडी किया कि हमारे बॉडी में इओसिनोफिल का लेवल इंक्रीज हो जाता है। वो किस कंडीशन में होगा, या तो कोई हमारे बॉडी के अंदर एलर्जिक कंडीशन हो गई या हमारे बॉडी के अंदर किसी भी माइक्रोब से इन्फेक्शन हो गई। जैसे ही कोई माइक्रोब हमारे बॉडी के अंदर एंटर करता है, हमारी बॉडी उस माइक्रोब को न्यूट्रलाइज करने के लिए, उस माइक्रोब को डिस्ट्रॉय करने के लिए, उस माइक्रोब को किल करने के लिए वेरियस डिफेंसिव मैकेनिज्म को एक्टिवेट करता है। और उनमें से एक ये मैकेनिज्म ये भी है कि हमारी बॉडी एसिडोफिल के नंबर को इंक्रीज कर देगा, इओसिनोफिल के नंबर को इंक्रीज कर देगा, ताकि वो उन बैक्टीरिया, उन माइक्रोब्स को किल कर सके। दूसरा कि जब हमारे बॉडी के अंदर एलर्जिक कंडीशन होता है, किसी भी कारण से एलर्जी डेवलप होता है, हमारी बॉडी एक केमिकल को सिक्रीट करती है जिसको हम लोग कहते हैं हिस्टामिन। मीन्स यदि हमारे बॉडी में एलर्जी है तो हमारी बॉडी इस हिस्टामिन को रिलीज करेगी, या ये हिस्टामिन बॉडी के बाहर से भी बॉडी के अंदर एंटर कर सकती हैं। जैसे स्नेक वेनम है, उस वेनम के अंदर हिस्टामिन पाई जाती है, या कोई इंसेक्ट है, वो इंसेक्ट बाइट करता है और उस इंसेक्ट बाइट से हमारे बॉडी के अंदर स्वेलिंग होती है। तो वो स्वेलिंग क्यों हो रही होती है? क्योंकि इंसेक्ट के बॉडी में, इंसेक्ट के सलाइवा में हिस्टामिन पाई जाती है और वो हिस्टामिन हमारे बॉडी के अंदर एंटर कर गई और उससे वहाँ पे स्वेलिंग हो गई, वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो गया। तो ये जो हिस्टामिन एंटर कर रही है, यदि मान लो किसी भी कारण से बॉडी के अंदर हिस्टामिन डेवलप हो गई, किसी एलर्जी से या किसी इन्फेक्शन से या किसी इंसेक्ट बाइट से, उस कंडीशन में हमारी बॉडी इओसिनोफिल को सिक्रीट करती है ताकि वो इन हिस्टामिन और ल्यूको को इनएक्टिवेट कर सके और ये हमारे बॉडी के अंदर के इन्फ्लामेशन को और एलर्जी को कंट्रोल कर सके। तो ये मेन फंक्शन हो गई हमारे, that is the function of the eosinophil. इसके अलावा ये जो हमारी, अ, एसिडोफिल है उसके द्वारा एक एंजाइम रिलीज की जाती है, उसका नाम होता है लाइसोसोमल एंजाइम। ये जो लाइसोसोमल एंजाइम है, इस लाइसोसोमल एंजाइम की एक एक्टिविटी होती है कि ये बैक्टीरिया से, बैक्टीरिया मीन्स माइक्रोब के साथ, माइक्रोब के वाल के साथ स्टिक हो जाती हैं और ये उनके वाल को डाइजेस्ट कर देती हैं। और जब ये उनके वाल को डाइजेस्ट कर देंगी तो उस कंडीशन में उस बैक्टीरिया का डेथ हो जाएगा। अब बैक्टीरिया का डेथ होने का दो कारण है। एक क्या हो गया हमारा, दैट इज द फैगोसाइटिक, मतलब इओसिनोफिल है वो फैगोसाइटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करेगी और बैक्टीरिया को इनगल्फ करके खा जाएगी, बैक्टीरिया का डेथ हो जाएगा।
दूसरा कि इसके द्वारा लाइसोजोमल एंजाइम सिक्रीट की जाती हैं और ये लाइसोजोमल एंजाइम बैक्टीरिया या माइक्रोब्स के सेल वाल के साथ अटैच हो जाती हैं और ये एंजाइम उनके सेल वाल को डाइजेस्ट कर देंगी, जिससे बैक्टीरिया का डेथ हो जाएगा। अब इसका क्या यूज़ क्या हो गया कि पहला यूज़ तो हो गया कि ये एलर्जिक कंडीशन को कंट्रोल करता है, दूसरा यूज हो गया कि ये डिटॉक्सिफिकेशन करता है, तीसरा यूज हो गया कि डिटॉक्सिफिकेशन हो गया, एलर्जिक हो गया। तीसरा क्या हो गया कि हमारी बॉडी के अंदर वार्म इन्फेक्शन हो रहा है। अब देखिए वार्म इन्फेक्शन होता है कोई हमारे स्टमक के अंदर कोई वार्म एंटर कर गया, कोई वार्म इन्फेक्शन हो गया, उस कंडीशन में भी हमारे बॉडी में इसका जो नंबर होता है वो नंबर इंक्रीज हो जाता है। और ये जो हमारी इओसिनोफिल है उसका लाइफ पीरियड हमारी बॉडी में फ्यू डेज़ की होती है, कुछ दिनों की होती है और कुछ दिनों के बाद वो अपने आप पे ख़त्म हो जाएगा। मीन्स यदि मान लीजिए कि एलर्जी हमारे बॉडी में डेवलप हो गई तो इओसिनोफिल का नंबर बढ़ जाएगा, लेकिन कुछ समय के बाद उस इओसिनोफिल का नंबर धीरे धीरे कम हो जाएगा और जैसे ही नंबर कम होगा जो हमारी जो सिम्टम्स है वो सिम्टम्स सारी हमारी कंट्रोल में आ जाती हैं। तो these are the if about the eosinophil. अब जो नेक्स्ट सेल है दैट इज द बेसोफिल. जो बेसोफिल है, बेसोफिल का कहा जा रहा है कि इसके जो साइटोप्लाज्म होंगी उस साइटोप्लाज्म में जो ग्रेन्यूल्स का नंबर होगा वो कम होगा कंपेयर टू द eosinophil या जो एसिडोफिल। एसिडोफिल में ग्रेन्यूल्स का नंबर ज़्यादा होगा, बेसोफिल में ग्रेन्यूल्स का नंबर कम होगा। दूसरा कि ये बेसिक कलर को, बेसिक डाई के कलर को एक्सेप्ट करेगी, जैसे एग्जांपल है मिथाइलिन ब्लू, तो ये मिथाइलिन ब्लू के कलर को एक्सेप्ट करती हैं। तीसरा कि इसके अंदर जो लोब्स होंगे वो लोब्स थ्री लोब्ड होंगे। थ्री लोब में वहाँ पे क्या बताया गया था कि टू लोब्स हैं, यहाँ पे क्या हो गया it is the three lobed और वो एस शेप में अरेंज रहेंगे। तीसरा हमारा आ गया दैट इज द न्यूट्रोफिल. जो न्यूट्रोफिल है ये दो शेप में पाई जाती हैं कि जब ये नॉन मोटाइल स्टेज में होंगी उस समय इनका शेप राउंड होगा और जब ये मोटाइल स्टेज में होंगी तब इनका शेप क्या हो जाएगा हमारा, that will be the amoeboidal shape हो जाएगा, अमीब मतलब इरेगुलर शेप का हो जाएगा। इसकी जो साइटोप्लाज्म होगी उस साइटोप्लाज्म में जो ग्रेन्यूल्स होंगे वो फाइन ग्रेन्यूल्स होंगे। अब तीनों में डिफरेंस समझ गए कि एसिडोफिल में ग्रेन्यूल्स के नंबर ज़्यादा होंगे, बेसोफिल में ग्रेन्यूल्स के नंबर कम होंगे और जो हमारी न्यूट्रोफिल है वहाँ पे जो ग्रेन्यूल्स होंगी these granules will be fine granules, बहुत ही बारीक बहुत ही छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स इसके अंदर पाए जाएंगे।
और जो ग्रेन्यूल्स होंगे वो दो साइज में होंगे, एक कहेंगे लार्जर ग्रेन्यूल और दूसरे कहेंगे स्मॉलर ग्रेन्यूल। जब हम कंपेयर करेंगे एसिडोफिल और बेसोफिल से तब तो इनके साइज स्मॉलर होंगे, उन दोनों से फाइन में होंगे। फिर भी जो ग्रेन्यूल्स इस साइटोप्लाज्म में पाई जा रही हैं, इस, अ, न्यूट्रोफिल में पाई जा रही हैं, उनके शेप में वेरिएशन होगा। कुछ ग्रेन्यूल्स का साइज लार्जर होगा और कुछ ग्रेन्यूल का साइज होगा वो स्मॉलर होगा। तो जो लार्जर ग्रेन्यूल्स हैं, इस लार्जर ग्रेन्यूल्स को नाम देते हैं it is the primary granules, और जो हमारी जो स्मॉलर ग्रेन्यूल्स हैं इसका हम नाम देते हैं it is the secondary granules. और जो प्राइमरी ग्रेन्यूल्स हैं इसके अंदर भी लाइसोसोम एंजाइम पाई जाती हैं। अब इसके अलावा क्या कहा जा रहा है कि जो हमारी जो न्यूट्रोफिल है, ये न्यूट्रोफिल भी, अ, कलर को एक्सेप्ट करेंगी, और किस कलर को एक्सेप्ट करेंगी तो न्यूट्रल डाई, मीन्स कि वैसा कलर वैसा डाई जो न्यूट्रल इन नेचर है, ना तो वो एसिडिक है और ना ही वो अल्कलाइन है, तो ऐसे डाई के कलर को ये एक्सेप्ट करती हैं। और वो कौन करेगा तो that is it's the primary granule की जो प्राइमरी ग्रेन्यूल होंगे वो मिथाइलिन ब्लू के कलर को एक्सेप्ट करेंगे। और जो ये सेकेंडरी ग्रेन्यूल्स हैं, ये सेकेंडरी ग्रेन्यूल्स जिम्सा स्टेम या निल्सन्स स्टेन इनके कलर को एक्सेप्ट करती हैं। फिर कहा जा रहा है कि न्यूक्लियस के बारे में क्या कहा गया, acidophil bilobed, basophil three lobed and this neutrophil is the multilobed, कि इसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो मल्टी लोब्ड न्यूक्लियस होगा, और ये सभी एक नैरो स्ट्रैंड से पतले पतले धागे से एक दूसरे से अटैच्ड रहेंगे। और इनका जो शेप हो जाएगा वो हॉर्स शू की जैसे, हॉर्स शू की जो शेप होती है उस शेप में इसका पाया जाएगा। इसके अलावा तो और इसका जो मेन फंक्शन है that is the main function is it is phagocytic in nature, कि फैगोसाइटोसिस प्रोड्यूस करता है। एसिडोफिल क्या था, फैगोसाइटिक था, लेकिन स्लाइट फैगोसाइटिक है, ये फुल फैगोसाइटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। और इसकी जो लाइफ पीरियड होती है वो टेन टू ट्वेल्व डेज होंगी। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि एसिडोफिल क्या होता है, बेसोफिल क्या होता है और न्यूट्रोफिल क्या होता है। शुरू में हम लोगों ने क्या स्टडी किया था कि जो हमारी ये ग्रेनुलो, जो हमारी जो ल्यूकोसाइट्स है, हमारी जो डब्ल्यूबीसी है वो दो तरह की है। एक का नाम दिया गया ग्रेनुलोसाइट और दूसरा का नाम दिया गया ए ग्रेनुलोसाइट। हम लोगों ने ग्रेनुलोसाइट का स्टडी कर लिया। अब हम लोग जानने की कोशिश, कोशिश करेंगे that is the agranulocyte. तो ए ग्रेनुलोसाइट का मतलब क्या हो गया कि वैसा ल्यूकोसाइट, वैसा, अ, डब्ल्यूबीसी जिसके साइटोप्लाज्म में कोई भी ग्रेन्यूल्स नहीं पाया जाएगा, तब हम उसे कहेंगे it is the agranulocyte.
जो हमारी ग्रेनुलोसाइट्स थी उसके अंदर क्या था, पॉलीमॉर्फ न्यूक्लियस था। पॉलीमॉर्फ न्यूक्लियस मतलब क्या हो गया कि जो न्यूक्लियस थी वो डिफरेंट शेप्स की थी। लेकिन जब हम ग्रेनुलोसाइट्स की बात करेंगे तो यहाँ पर जो, अ, ग्रैन न्यूक्लियस पाया जाएगा वो एक शेप का होगा, तो इसलिए हम इस-, इसका दूसरा नाम दे सकते हैं, it is the mononuclear leucocyte. और ये जो मोनोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट है ये टू टाइप्स की होती हैं, एक को नाम देंगे लिम्फोसाइट और दूसरे का नाम देंगे, सॉरी लिम्फो, इसका नाम देंगे मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट। उसका नाम क्या हो गया, monocyte and this is the lymphocytes. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो ल्यूकोसाइट्स हैं वो ल्यूकोसाइट्स कितने तरह की होती हैं। अब जो लिम्फोसाइट्स हैं, इस लिम्फोसाइट्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल करते हैं। अब हम लोग एक ग्रेनुलोसाइट्स के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं। एक ग्रेनुलोसाइट्स के नाम से क्लियर है कि इसके साइटोप्लाज्म में किसी भी तरह का कोई ग्रेन्यूल्स नहीं पाया जाएगा और इसकी जो न्यूक्लियस होंगी वो न्यूक्लियस सिंगल न्यूक्लियस होंगी, इसके अंदर कोई भी लोब्स नहीं पाई जाती हैं। चूँकि इसके साइटोप्लाज्म में कोई ग्रैन्यूल्स नहीं पाई जाएंगी इसलिए इसे हम लोग ए ग्रेनुलोसाइट्स का नाम देते हैं। जबकि इसकी जो न्यूक्लियस होती है वो विदाउट लोब, कोई लोब नहीं होता है, इसलिए इसको हम लोग एक और नाम देते हैं, that is the mononuclear leucocytes, mononuclear leucocytes. अब ये जो एक ग्रेनुलोसाइट्स हैं या जो हमारी मोनोन्यूक्लियर ग्रेनुलोसाइट्स हैं ये फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड होती हैं। एक का नाम देंगे मोनोसाइट्स और दूसरे का नाम देते हैं दैट इज द लिम्फोसाइट्स। आइए हम लोग पहले लिम्फोसाइट्स के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं। यहाँ जो लिम्फोसाइट्स हैं ये दो वर्ड से बना है, लिम्फ एंड साइट्स। लिम्फ का मतलब ही होता है वाटर, लिम्फ वर्ड का मीनिंग क्या होता है, वाटर, और साइट्स का मतलब क्या होता है, सेल। मीन्स ये वाटर तरह की सेल होगी, वाटर के कलर का सेल होगा और इसलिए इसका हम नाम देते हैं इट इज द लिम्फोसाइट। ये जो लिम्फोसाइट होंगी इसके अंदर सिंगल न्यूक्लियस होगा और लार्ज राउंड न्यूक्लियस पाया जाएगा और इसके चलते जो साइटोप्लाज्म का अमाउंट होगा वो लिम्फोसाइट में बहुत ही कम होगा, क्योंकि मैक्सिमम स्पेस होंगी वो न्यूक्लियस के द्वारा ऑक्यूपाई कर ली जाती हैं। ये जो न्यूक्लियस होंगी या जो हमारी जो ये लिम्फोसाइट्स होंगी उसको फर्दर दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं। कुछ तो कहते हैं these are the larger in size, larger lymphocyte, और जो स्मॉल होंगे उसे कहेंगे स्मॉलर लिम्फोसाइट। जो लार्जर लिम्फोसाइट्स होंगी they are the young lymphocyte. Young lymphocyte means अभी वो इमैच्योर लिम्फोसाइट्स हैं, अभी वो मैच्योर नहीं हुए हैं। तो मीन्स कि जो लार्जर है that is the immature lymphocytes, that is the young lymphocytes.
और जो स्मॉलर लिम्फोसाइट्स हैं उनको हम लोग कहेंगे these are the mature lymphocytes, means larger is the immature and smaller one is the mature lymphocytes. ये जो लिम्फोसाइट्स हैं स्पेशली जब ये मैच्योर हो जाती हैं तब वो mature lymphocytes means small lymphocytes further दो पार्ट में डिवाइड की जाती हैं। एक को कहते हैं टी लिम्फोसाइट्स और दूसरा कहेंगे बी लिम्फोसाइट्स। जो 85% ऑफ स्मॉलर लिम्फोसाइट्स हैं this is the T lymphocytes और जो रेस्ट 15% है that is the B lymphocytes. इसका जो न्यूक्लियस होगा वो न्यूक्लियस बेसिक कलर को, जो बेसिक डाई होंगी उस बेसिक डाई के कलर को एक्सेप्ट करती हैं और जो न्यूक्लियस का होगा उसके अंदर जो एक्सेप्टेंस होगी इस कलर का वो ज़्यादा होंगी compare to the cytoplasm. Mean जो साइटोप्लाज्म है इस साइटोप्लाज्म के अंदर जो डाई का कलर एक्सेप्टेंस होगा वो कम होगा और न्यूक्लियस के अंदर जो एक्सेप्टेंस कलर होगा वो ज़्यादा होगा। ये नन मोटाइल होती हैं और नन फैगोसाइटिक इन नेचर भी होता है, मीन्स ये किसी भी तरह के बैक्टीरिया या पैथोजन को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती। और इसका मेन जो सिंथेसिस है वो लिम्फ नोड के द्वारा या स्प्लीन के द्वारा या बोन मैरो में किया जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि जो, अ, लिम्फोसाइट्स हैं उस लिम्फोसाइट्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब अगला आया दैट इज द मोनोसाइट्स। ये जो मोनोसाइट्स हैं ये सिंगल सेल हैं और इट इज़ द लार्जेस्ट। जितने भी हमारे ब्लड के अंदर सेल्स पाई जाएंगे उनमें से जो लार्जेस्ट सेल है दैट इज़ द मोनोसाइट। इसके अंदर साइटोप्लाज्म होती हैं और बहुत ज़्यादा लाइसोसोम एंजाइम्स भी पाई जाती हैं। लाइसोसोमल एंजाइम मीन्स लाइसोसोम बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं जो कि लाइसोसोमल एंजाइम को सिक्रीट करती हैं। यहाँ पर भी जो लार्जेस्ट हमारी लिम्फोसाइट्स है जिसका साइज ज़्यादा, सॉरी ल्यूकोसाइट है जिसका साइज ज़्यादा बड़ा है वो अमीबॉइडल इन शेप होगा और इसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो शेप जो होगा वो बीन शेप होगा, बीन मतलब कि राजमा के शेप में होगा और it is highly high phagocytic in nature. कि जो मोनोसाइट्स होते हैं वो हाईली फैगोसाइटिक हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा एक्टिव है to kill to destroy the microorganisms enter into the body. Means जो डब्ल्यूबीसी का जो फैगोसाइटिक एक्शन, जो डिफेंसिव एक्शन है वो मेनली किसके चलते हैं, तो it is mainly due to the monocytes present in the WBC. हालांकि जो दूसरे, अ, डब्ल्यूबीसी हैं, दूसरे जो ल्यूकोसाइट्स हैं वो भी डिफेंसिव तो हैं, लेकिन मोनोसाइट्स के अंदर ये कैपेसिटी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि मोनोसाइट्स क्या होते हैं। उसके बाद एक लास्ट टॉपिक बच गया, that, that is the thrombocytes, कि थ्रोम्बोसाइट्स या प्लेटलेट्स क्या होते हैं। तो इनका नंबर बहुत कम होता है और इनका मेन काम होगा कि ब्लड के क्लॉट करने में, ब्लड के कोagulation में हेल्प करते हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने कंप्लीट किया कि ब्लड का क्या कंपोजिशन है। एक बार आइए हम लोग इस कंपोजिशन में बहुत सारे नाम आ गए, बहुत सारे कंफ्यूजन हो गया, उसको हम लोग सिर्फ नाम नाम को रिपीट करते हैं कि ब्लड की जो कंपोजिशन है उसके अंदर कौन-कौन से सेल्स पाई जाती हैं। तो सबसे पहले हमने जाना कि इसके अंदर 55% प्लाज्मा पाया जाता है, इसके अंदर 3 टाइप्स के सेल्स पाए जाते हैं जिसका नाम बताया गया एरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। जो एरिथ्रोसाइट्स है वो सिंगल कलर का रेड bloodcells है, आरबीसी है, और जो ल्यूकोसाइट्स होती है जिसे हम लोग डब्ल्यूबीसी कहते हैं, ये फर्दर 2 टाइप्स में डिवाइड किया गया। एक का नाम दिया गया ए ग्रेनुलोसाइट और दूसरे का नाम दिया गया granulocyte, agranulocyte and the granulocyte. जो ग्रेनुलोसाइट है वो फर्दर 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक का नाम दिया गया इओसिनोफिल, बेसोफिल एंड न्यूट्रोफिल। और जो ए ग्रेनुलोसाइट्स है उनको फर्दर 2 पार्ट में डिवाइड किया गया और उसका नाम दिया गया monocytes and lymphocytes, monocytes and lymphocytes. Confuse नहीं होंगे, ये क्या वर्ड है, लिम्फोसाइट, और डब्ल्यूबीसी का क्या नाम है, it is the leucocyte, WBC is the leucocyte. और जो लिम्फोसाइट है, this lymphocyte is a type of agranulo leucocyte. Clear हुई बात ये? उसके बाद जो लास्ट टॉपिक है कि जो हमारी जो ये, अ, लिम्फोसाइट है, ये लिम्फोसाइट फिर, फिर फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक का नाम दिया गया टी लिम्फोसाइट और दूसरा नाम दिया गया बी लिम्फोसाइट। और जो सबसे लास्ट हो गया मोनोसाइट हो गया, वो सिंगल है, और सबसे लास्ट हो गया that is the thrombocytes and platelets. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सारे टॉपिक आपको क्लियर हो गए होंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट जरूर लिखें। यदि आप इस क्लास से सेटिस्फाइड हैं, सारे पॉइंट क्लियर हो गई हैं, तो अपनी जो फीलिंग है, अपना एक्सप्रेशन है, वो भी मुझे ज़रूर बताएं। आपकी फीलिंग की हमें आवश्यकता है ताकि हमें पता चल सके कि मैं जो ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ वो आपके काम आ रहा है या नहीं। Thank you very much for remaining with me for a such long duration. Thanks a lot.